Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create a complete dynamic website using Node and MongoDB in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा मेरे चैनल थापा टेक्निकल पे एंड बताना चाहूंगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा ऑसम, बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज मैं फाइनली गाइस अपने यूट्यूब चैनल थापा टेक्निकल पे डायनेमिक website क्रिएट करने जा रहा हूँ using HTML, Bootstrap 4, CSS, Node.js, ExpressJS, MongoDB and Mongoose को लेके। एंड बिलीव मी गाइस आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। आप देख सकते हो गाइस हमारा website कैसा दिखने वाला है। So here we have our main you know title, आपका जो भी ब्रांड का टाइटल होगा। Then here we have our nav bars. Then आप देख सकते हो हमारा जो मेन हीरो सेक्शन है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। We will help you to grow your business, we are the team of professional developers, read more. आप देख सकते हो कितना परफेक्ट हुआ इफेक्ट है। एंड गाइस आप देख सकते हो मैंने इसको एकदम क्लीन, नीट एंड एकदम मॉडर्न रखने की कोशिश की है, ठीक है। ज़्यादा मैंने कुछ किया नहीं, इसको एकदम सुपर्ब रखने की, ऑसम रखने की मैंने पूरी कोशिश की। Then we have our about us का पेज, आप इस तरीके से देख सकते हो, यहाँ पे भी आप देख सकते हो गाइस, ठीक है। And then we have our services, आप देख सकते हो हम जो जो सर्विसेज प्रोवाइड करवा रहे हैं। एंड then आप हमें कहाँ सर्च कर सकते हो, तो गूगल मैप को भी मैंने इसमें एम्बेड किया हुआ है। And then here we have our contact us का page. And then at the bottom we have created with love by copyright Thapa technical, ठीक है। सो गाइस कुछ इस तरीके से दिखाई देने वाला है। एंड ये जो पार्ट है इसको आप देख सकते हो परफेक्टली स्क्रॉल करता है इस तरीके से आप देख सकते हो। एंड कॉन्टैक्ट पे जाता हूँ, so here we have our contact वाला भी। And I know guys the moment मैंने इस तरीके से इसको क्लिक की एंड ये जो पेज यहाँ पे स्क्रॉल होकर नीचे आपको दिखाई दे रहा है। अब आपके माइंड में एक चीज जरूर आ रहा होगा एंड that is कि क्यों ना ऐसा होता है कि अगर मैं कॉन्टैक्ट पेज पे क्लिक करता तो एक न्यू पेज ओपन हो जाए। बिलीव मी गाइस वो कोई बड़ी बात नहीं, वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल। वो मैंने ऑलरेडी आपको ये वाले वीडियो देखो, कंप्लीट वेब डेवलपमेंट कोर्स वाला जो मेरा प्रोजेक्ट है उसमें मैंने आपको बताया कि वो हम कैसे कर सकते हैं, समझ रहे हो, वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। लेकिन मैं चाहता था कि आज आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट एक आप कह सकते हो कि अपने बिजनेस का जो आप एक website जो आप बनाना चाहते थे यूजिंग node एंड MongoDB, वो मैं दिखाना चाहता था। लेकिन फिर भी वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूंगा, अगर आपको कॉन्टैक्ट के बदले you know इस तरीके से ये पेज ना दिखा के, I mean इस तरीके से स्क्रोल ना करवा के अगर कॉन्टैक्ट अस का पेज खोलना रहा तो वो कैसे करना है, वो सिर्फ एक मिनट का काम होगा, बहुत इजीली हो जाएगा वो भी, ठीक है। लेकिन गाइस ये बहुत ही ऑसम है। एंड the best part है कि ये मैंने complete Node, Express, MongoDB and Mongoose के थ्रू क्रिएट किया है। एंड यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म है गाइस, अब ये भी परफेक्टली वर्क करता है, ठीक है। देखिए सो गाइस आप देख सकते हो मैंने अपना नाम, अपना email address and then phone number मैंने ऐड किया। फोन नंबर एक काम करता हूँ मैं, एक सेकंड, ऑब्वियसली गाइस मैंने वैलिडेशन ऐड किया हुआ है तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, वैलिडेशन एकदम परफेक्ट है, ठीक है। Welcome, स्पेलिंग सही लिख देता हूँ, वेलकम टू my channel, ठीक है, इस तरीके से। एंड सब कुछ एकदम परफेक्ट है। The moment मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो back to our same page, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप देख सकते हो गाइस मैं मंगूस का कॉम्पास यूज कर रहा हूँ जहाँ पे हमारे डेटाबेस है सब कुछ। The moment मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड नीचे चलता हूँ and this is it guys. And ये जो इतना कुछ आपको दिखाई दे रहा है, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। सो गाइस अब आप देख सकते हो Vinod Bahadur Thapa, Vinod at the rate Gmail dot com, ये जो हमारा है, and welcome to my channel. And ऐसा नहीं है कि गाइस You know multiple perfect जितना है उतना ही डेट भी हमें यहाँ पे मिल रहा है, जबकि डेट मैंने यहाँ पे देखो आप देख सकते हो डेट मैंने कहीं पे भी नहीं लिखा, लेकिन मैंने अपने यूजर्स की माँ में उसको ऐड कर रखा बाय डिफॉल्ट। तो यूजर जब भी हमें मेल कर रहा होगा तो उसने कितने बजे किया, किस डेट को किया, वो हमें यहाँ पे ऑटोमेटिक मिलने वाला है। सो गाइस ये है ना एकदम awesome and the best part है कि सिर्फ दिखाने के लिए नहीं है, क्योंकि आज के टाइम में गाइस I think seventy percent लोग ज़्यादातर मोबाइल यूज़ करते हैं। सो अगर मैं इंस्पेक्ट पे चलता हूँ and this is it guys, ये देखिए परफेक्टली रिस्पॉन्सिव है। एंड आपने एक चीज़ नोटिस किया कि नहीं, इमेज राइट साइड में, बट the moment मैं you know mobile को ओपन करता हूँ तो वो हमें टॉप पे दिख रहा होता है, ठीक है। ये है ना ऑसम, ये देखो आप देख सकते हो परफेक्ट है। अबाउट अस, ये हमारा आवर सर्विसेज देखो एकदम परफेक्ट है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हमारा ये पार्ट एंड our ये कॉन्टैक्ट वाला फॉर्म। यहाँ पे भी गाइस अगर मैं सबमिट करता हूँ एम्प्टी तो आप देख सकते हो इतने कुछ मुझे वैलिडेशन एरर आ रहा है। सो गाइस बताना चाहूंगा आज का ये जो वीडियो एकदम बेस्ट, एकदम कंप्लीट, आप ये कह सकते हो कि अगर आपको इंस्टीट्यूट में जाते हो जहाँ पे आप वेब डेवलपमेंट सीखते हो यूजिंग node एंड मोंगो, तो गाइस वहाँ का जो मेन जो एकदम सब कुछ हो जाने के बाद आपको जो प्रोजेक्ट देंगे, मैं गारंटी देता हूँ गाइस उससे भी कहीं ज़्यादा बेटर मैं आज आपको सिर्फ इस एक वीडियो में समझाने वाला हूँ। बिलीव मी, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि किस तरीके से फ्रंट एंड बैक एंड सब कुछ एक साथ काम कर रहा होता है, ठीक है। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले गाइस बताना चाहूंगा कि जनवरी फाइव स्पेशल डे है, आप क्यों है वो आप खुद सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। लेकिन गाइस मैं चाहूंगा कि जनवरी फाइव ट्वेंटी ट्वेंटी वन से पहले पहले हम थ्री लाख सब्सक्राइबर हिट कर दे। बिलीव मी गाइस मैं डेली मेहनत कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को एकदम क्वालिटी कंटेंट दे सकूं मैं, ठीक है। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा गाइस, मुझे बस आपकी सपोर्ट चाहिए, आपकी हेल्प चाहिए। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे शेयर कर देना। एंड अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। Alright guys, once again three lakh subscriber हमारा टारगेट है before five Jan, and I know guys ये आप जरूर कर सकोगे, ठीक है। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो देखिए गाइस, इसका मैं कुछ प्री रिक्विजिट आपको बताना चाहूंगा। मैंने ऑलरेडी कंप्लीट मन का जो बैक एंड डेवलपमेंट है, that is your Node, Express, Mongo and Mongoose के ऊपर प्लेलिस्ट को कंप्लीट कर चुका हूँ गाइस। तो अभी भी थोड़े बहुत बाकी है, लेकिन ऑलमोस्ट आज इस वीडियो के लिए जितना हमें चाहिए था उतना तो मैंने कंप्लीट कर ही चुका है। सो इन केस अगर आपको इस पार्ट में कहीं कुछ डिफिकल्टी होती है या अगर आपको एकदम डीप एक्सप्लेनेशन चाहिए, सो गाइस उस पार्ट को आप जरूर चेकआउट कीजिएगा मेरे इस प्लेलिस्ट में। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। सो गाइस देखिए मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ फाइल, मैं वी एस कोड एडिटर पे वर्क कर रहा हूँ फिलहाल अभी, ओपन फोल्डर पे मैं चलता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से। सो गाइस मैं क्या करता हूँ, मेरा जो node जेएस यूट्यूब है वहाँ पे मैं चलता हूँ, एक और न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा node, ठीक है। सिंपली लिख देता हूँ node, all right spelling Node dynamic control S save perfect उसको एक और बार कंट्रोल हिट करूंगा and select folder this is it. तो आप देख सकते हो मैं कंप्लीट फ्रॉम स्क्रैच से लेके एंड तक सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। So this is my folder. मैंने control and then back tick press किया तो गाइस मुझे मेरा टर्मिनल ओपन हो गया। आप लोगों के लिए थोड़ा सा जूम कर देता हूँ because guys सबसे पहले मुझे अब इस पे क्या करना है, मुझे अपना पैकेज इंस्टॉल करना है। I need to include package dot JSON file ताकि इस प्रोजेक्ट में जितने भी डिपेंडेंसीज यूज हो रहे हैं गाइस वो सबको हम कंट्रोल या मैनेज करके रख सके। एंड बिलीव मी मैं कोई भी सीडन लिंक यूज नहीं कर रहा, प्योर जो एक प्रोफेशनल होता है उस तरीके से करूंगा, ठीक है। सो देखो गाइस मैं क्या करता हूँ, सिंपली एनपीएम इनिट आपको लिखना है and then hyphen Y flag आपको दे देना है। It means कि ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाएगा अपने आप ही, मुझे खुद से कुछ करने की जरूरत नहीं। परफेक्ट है, देखो मेरा सब कुछ यहाँ पे हो चुका है, ठीक है। मेरा name, version, scripts, keyword, author, आप चाहो तो गाइस यहाँ पे जाके इस तरीके से थापा और टेक्निकल इस तरीके से लिख सकते हो। कंट्रोल एस से <laughs> you know इतना ईजी है ये। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। सी एल एस। सो देखो गाइस हम क्या कर रहे हैं, node एंड मोंगो की मदद से कंप्लीट डायनेमिक website क्रिएट करने वाले, right. So we need to install, so N P M I express, simple. तो मेरा ये ExpressJS जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ ना, instead of express I need a mongoose. So मैं इस तरीके से मंगूस भी लिख देता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो जैसे जैसे मैं यहाँ पे करते जा रहा हूँ एक्सप्रेस मंगूस दोनों के दोनों इंस्टॉल हो चुका है। फिलहाल अभी ये दो रखता हूँ, ठीक है, बाकी कुछ नहीं, सिर्फ अभी ये दोनों मैं रख रहा हूँ। ऑलराइट, एंड node जो है वो तो गाइस ऑब्वियसली वो तो चाहिए ही चाहिए। सो अगर मैं आपको दिखा दूँ तो जो मेरा करंट वर्जन है node का आज के दिन में जो मैं वर्क कर रहा हूँ that is twelve dot eighteen dot three. Alright, simple, इतना मेरा काम हो गया। अभी एज it is इसको मैं छोड़ता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब देखो गाइस वापस इधर ही मैं चलना है, सी एल एस करता हूँ, मुझे कुछ फोल्डर्स चाहिए इसके अंदर। So guys make directory S R C, मुझे सोर्स फोल्डर चाहिए। सो आप देख सकते हो मुझे सोर्स फोल्डर मिल चुका है। मैं C D S R C के अंदर चलूँगा, उसके अंदर टाइप नल इस तरीके से। अब मैं क्या करता हूँ, ऐप डॉट जेस मुझे एक फाइल क्रिएट करना था एंड आप देख सकते हो ऐप डॉट जेस नाम का एक फाइल इसके अंदर क्रिएट हो चुका है। एंड गाइस बताना चाहूंगा ये जो कोड मैंने लिखा फाइल को क्रिएट करने के लिए, it doesn't mean कि अगर आप लिनक्स यूजर हो या मैक यूज कर रहे हो तो उसमें भी सेम हो। सो गाइस वहाँ पे डिफरेंट हो सकता है, आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड अगर आपको मालूम है कि क्या करते हैं, आई मीन क्या कमांड लिखना है जिससे एक न्यू फाइल क्रिएट होगा, या मैं कोई भी ऐसे कमांड लिखने वाला हूं इस प्रोजेक्ट में क्योंकि मैं विंडोज़ पे यूज़ करने वाला हूं। सो गाइस उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी एक्चुअल कमांड है in Linux and in Mac, please आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी एंड इससे बाकी को भी हेल्प हो जाएगा, ठीक है। एंड एक और पार्ट ये कि अगर आपको इस तरीके से ना करना हो तो आप गाइस डायरेक्टली ये जो सोर्स फोल्डर था right click and new file, आप डायरेक्टली इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये बेटर है, थोड़ा प्रोफेशनल अप्रोच लगता है, बाकी कुछ नहीं है, कैसे भी आप कर सकते हो, it's totally up to you.
ठीक है। सो गाइस इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मैं क्या करता हूँ, सोर्स फोल्डर के अंदर मैं एक और फोल्डर क्रिएट करना है, that is make directory, एक डी I R database का, ठीक है, परफेक्ट। उसके अंदर गाइस मुझे मॉडल्स भी चाहिए। सो इस तरीके से मैं चलता हूँ, सिंपली मॉडल्स लिखूंगा क्योंकि इसमें हमारा जो यूजर स्कीम है उसको मैं सेट करने वाला हूँ। This is it. अभी फिलहाल के लिए मुझे बस इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इतना मेरा काम हो गया है। ऑलराइट परफेक्ट। देखो ये जो डेटाबेस है अब मैं आपको नॉर्मल तरीके से दिखाता हूँ क्योंकि मैं चाहूँगा कि इस तरीके से भी हम कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जो मैं कर रहा हूँ आप भी वैसे ही कीजिए, क्योंकि हमें फाइल क्रिएट करना है, at the end file create हो जाना चाहिए बस, हम कैसे करें उससे मैटर नहीं करता है। सो कॉन डॉट जे एस मॉडल्स जब सही समय आएगा मैं आपको बता दूंगा तब। अभी फिलहाल ऐप पे मैं चलता हूँ, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। सो गाइस सबसे पहले we need express, ताकि मैं क्या करूँगा, मेरा जो बैकबोन है उसको मैं क्रिएट करना चाहूँगा। फ्रंट एंड हम थोड़े बाद में देखेंगे, हम बैकबोन में एक देखेंगे कि होम पे अगर हम क्लिक करते तो ये पेज कैसे आता है, ये हमें response कैसे मिल रहा है, ठीक है। हमें अपना सर्वर क्रिएट करना है एंड अपने बैक एंड जो है हमारा जो डेटाबेस है उससे उसको कनेक्ट करवाना है, तो वो कैसे होगा वो हम सबसे पहले देखेंगे। सो देखिए कॉन्स्ट, ठीक है, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, I think इतना परफेक्ट रहेगा एकदम, है कि नहीं। सो सिंपली मैं चलता हूँ const, I need to get the express from requiring the express module. हाँ मुझे इसको एक्सप्रेस करना है, so express, this is it, ठीक है। एक्सप्रेस को मैंने रिक्वायर किया। नाउ ये जो मेरा एक फंक्शन है इसके थ्रू मुझे एक कांस्टेंट, अब देखो क्या करता हूँ यहाँ पे कॉन्स्ट, मुझे एक ऐप क्रिएट करवाना होगा जिसके अंदर, अब देखो मुझे सिंपली इस एक्सप्रेस फंक्शन को कॉल कर देना है। The moment मैं ऐसा करता हूँ नाउ ये जो ऐप का जो ये कॉन्स्ट वेरिएबल है इसके अंदर हमारे एक्सप्रेस में जितने भी मेथड्स, जितनी भी प्रॉपर्टीज, वो सब कुछ गाइस अब हम इसके अंदर मिल चुका है, ठीक है। सो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, simply app dot get routing लिख देता हूँ। बेसिकली अब ये जो हम कर रहे हैं बेसिकली राउटिंग वाला पार्ट है। मैं यहाँ पे चलता हूँ app dot get and then guys अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो कि इसका सिंटेक्स कुछ ऐसा है, app dot get path and then call back, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ गाइस, जो मेरा रूट होगा, अगर आप डायरेक्टली कुछ भी नहीं लिखते हो या सिंपली एक फॉरवर्ड स्लैश पास करते हो, it means वो आपका होम पेज है। एंड इसके अंदर गाइस अब मैं कॉल बैक फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। एंड वो जो कॉल बैक फंक्शन है मैं यूज़ कर रहा हूँ by using a fat arrow function. We have a request object and then a response object. Simple यहाँ पे मैं चलता हूँ और response डॉट सेंड, यहाँ पे मैं बस इतना लिख दूंगा कि हमें वो रिक्वेस्ट मिल रहा है कि नहीं, आई मीन वो response सर्वर से मिल रहा है कि नहीं। हाई I am awesome <laughs> आप कुछ भी लिख सकते हो। I am it means कि आप भी अगर आप रीड करोगे तो वो आप ही होगे, right. So simple and then guys simply मैं सर्वर क्रिएट कर देता हूँ, I mean server को लिसन भी तो करना पड़ेगा। So app dot listen and now यहाँ पे गाइस हमें पोर्ट नंबर पास करना है, ठीक है, सिंपली। एंड एक बेटर अप्रोच ये रहता है गाइस, जब हम dot you know dot N V के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिएगा। उसमें सिंपली ये रहता है कि गाइस जब आप इस तरीके से you know host करोगे इस वेबसाइट को तो उनका जो पोर्ट नंबर होता है वो हमें आइडिया नहीं है, तो गाइस ये प्रोसेस हेल्प करेगा उनको वो पोर्ट दिलाने के लिए, पोर्ट नंबर। सो मैं सिंपली चलता हूँ port equal to process process dot E N V ठीक है, डॉट आपको लिखना पड़ेगा पोर्ट, सिंपल। एंड में और मैं जाके गाइस मेरा इसको मैं रन करवाऊंगा 3000 में, सिंपल, ठीक है। एंड I think ये अभी चलेगा कि नहीं, लेट्स सी, क्योंकि मेरा ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट रन कर रहा है। सो ये जो मेरा पोर्ट है गाइस, इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, कॉमा, एंड then again मैं यहाँ पे, uh, you know fat arrow function use कर रहा हूँ। एंड then guys again मैं यहाँ पे फैट एरो फंक्शन यूज कर रहा हूँ जस्ट टू मेक श्योर कि हाँ एकदम सही है। एंड मैं टेम्पलेट लिटरल्स यूज कर रहा हूँ, server is running at port number, ठीक है, जो भी पोर्ट नंबर होगा वो यहाँ पे गाइस आपको मालूम है, अगर dollar and then curly braces देके अगर मैं इस तरीके से पोर्ट या कोई भी वेरिएबल को पास कर दूंगा तो उसकी वैल्यू मुझे वहाँ पे मिल रही होती है। सिंपल, इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, इसको रन करना है, ठीक है। सो गाइस मैं क्या करता हूँ, वापस पैकेज डॉट जेसन पे चलूंगा। इन ये जो मेरा स्क्रिप्ट वाला पार्ट है यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैं अपना खुद का एक कोड लिख रहा हूँ, that is development. अभी फिलहाल मैं डेवलप कर रहा हूँ इसको, प्रोडक्शन वर्जन के लिए मैंने क्रिएट नहीं किया है, हालांकि कुछ नहीं करना, वो भी सिंपल ही है, राइट। सो डेवलपमेंट में मैं क्या लिखता हूँ, नोडमॉन, because मैंने ऑलरेडी नोडमॉन जो पैकेज उसको इंस्टॉल कर चुका है। सो नोडमॉन के अंदर source forward slash app dot J S जो कि मेरा मेन रूट फोल्डर है, सिर्फ मैं उसको रन करना चाहूंगा। कंट्रोल एस सेव एंड मैं अभी से ही गाइस एक फ्लैग ऐड कर रहा हूँ, that is कि जावास्क्रिप्ट के साथ साथ अगर मैं एच बी एस हैंडल बार्स को भी यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ, सो उसको भी अगर मैं सेव करूँ तो ये नोडमॉन ऑटोमेटिक रन हो जाना चाहिए। This is it. And जब भी आप स्क्रिप्ट के अंदर जो, जो कि आपका पैकेज डॉट जेसन के अंदर रहता है, एंड अगर आपको उसको रन करना है तो कंट्रोल एस सेव करो, ठीक है, टैब पे जाओ, I mean terminal open करिए। तो पहले तो सी डी के बाहर आता हूँ मैं, इसको क्लीन करता हूँ। देखो गाइस एन पी एम लिखना है आपको, then run लिखना है, एंड then जो भी आपका स्क्रिप्ट का नाम होगा, in my case it's a dev. So this is it guys. अब आप देख सकते हो perfect, server is running at port number 3000, perfect. मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऑलरेडी वो 3000 में पहले से ही था। अगर एंटर हिट करता हूँ and this is it guys, I am awesome. चलो मेरा इतना काम हो चुका है, मेरा रूट फोल्डर तो क्रिएट हो ही गया है, परफेक्ट, ठीक है। नाउ अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपना डेटाबेस भी क्रिएट करवा लेता हूँ। सो कौन पे मैं चलना है, you know simple, यहाँ पे ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है एंड I think इसे तो आप सबसे ज़्यादा बेस्ट पार्ट है, इतना सिंपल कर दिया मंगूस ने कि हमें कोई टेंशन की बात ही नहीं है। So mongoose equal to we need to require mongoose again, ताकि हम उस मंगूस के जो कनेक्ट फंक्शन है उसको मैं कॉल कर सकूँ। सो मंगूस परफेक्ट, ठीक है। मंगूस डॉट कनेक्ट आप देख सकते हो फंक्शन। इसके अंदर गाइस आप मुझे किस तरीके से पास करा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। उसके लिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं, कॉम्पास यूज़ करने वाले हैं। MongoDB हमें ये प्रोवाइड करवा रहा है ताकि आप you know locally अपने सिस्टम पे बहुत इजीली वर्क कर सको। अगर आपको इसको लाइव रखना हो तो हमारे पास एटलेस भी है, ठीक है। हालांकि मैंने इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया, मैं जल्दी क्रिएट करूंगा, लेकिन बोथ are same. खाली आपका अगर आपको होस्ट करना हो ना ऑनलाइन तो इसमें खाली आपका कोड चेंज करना है कि सब कुछ सेम है और बाकी कहीं कुछ नहीं है। देखो गाइस ये क्या है, मेरा MongoDB है, सिंपल है कि नहीं? तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, you need to right किस डेटाबेस के साथ, so it's your MongoDB, simple. Then हम हमारा जो होस्ट है वो क्या है, देखो लोकल होस्ट कॉलन, इसका जो पोर्ट नंबर है बाय डिफॉल्ट 27017, ठीक है। आपको colon forward slash forward slash local host ये, एंड देन अगेन आपको फॉरवर्ड स्लैश नाउ यहाँ पे आपको अपना डेटाबेस का नाम देना है। सो आप बहुत क्लियरली लिख सकते हो क्रिएटिंग अ डेटाबेस, स्पेलिंग रॉन्ग हो गया, क्रिएटिंग अ डेटाबेस, ठीक है। इस तरीके से आप बहुत uh, मस्त तरीके से लिख सकते हो कि अब आप अपना डेटाबेस क्रिएट कर रहे हो। यहाँ पे मैं नाम देने वाला हूँ थापा डायनामिक, थापा डायनामिक। अब कुछ डायनामिक, चलो स्पेलिंग एकदम सही है, परफेक्ट, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ गाइस। आपको एक चीज़ याद रखना, आपको कॉमा देना पड़ेगा, हमें कुछ डेप्रिकेशन वार्निंग्स आती है वो मैं नहीं चाहता, ठीक है। सो फॉल्स, ठीक है। एंड आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना कि कहाँ से आ रहा है, फाइंड एंड मॉडिफाई जो है फिलहाल इसकी मुझे कोई जरूरत नहीं चाहिए। यूज़ और कहाँ है न्यू यूआरएल पार्सर, इसको भी मैं कर देता हूँ फॉल्स, ठीक है गाइस। एक और है दैट इज़ योर यूनिफाइड, इसको भी मैं कर देता हूँ false, simple, this is it. अभी क्या होता है ना गाइस, ये जो फंक्शन है मंगूस डॉट कनेक्ट, ये बेसिकली हमें प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है। प्रॉमिस it means कि आपने किसी को प्रॉमिस की एंड इन फ्यूचर आप इधर वो प्रॉमिस को निभाओगे या तो आप उस प्रॉमिस को तोड़ दोगे in real life, right. But in Mongoose promise भी कुछ वैसे ही है, I mean not in only Mongoose, JavaScript में ये जो मंगूस का कॉन्सेप्ट है वो भी सेम वही है। आपने प्रॉमिस की कि मुझे you know यहाँ पे ये मंगूस डॉट कनेक्ट ये प्रॉमिस कर रहा है, ठीक है मैं कनेक्शन सिक्योर कर दूंगा, कनेक्शन क्रिएट करवा दूंगा, डेटाबेस भी मैं क्रिएट कर दूंगा, लेकिन मुझे थोड़ा समय लगेगा। तो गाइस वो जो समय लगता है, ऑब्वियसली समय लगने के बाद वो डेटा देगा या तो नहीं देगा। It means कि इधर वो प्रॉमिस हो जाएगा रिजेक्ट या फुलफिल्ड। फुलफिल्ड मतलब सक्सेस, रिजेक्ट मतलब कि कुछ तो भी कहीं गड़बड़ हो गया, सिंपल, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, देन it means कि अगर वो सक्सेस हो गया तो मैं यहाँ पे चल के guys fat arrow function use कर रहा हूँ। अगेन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ console dot log, and guys spelling अगर रॉन्ग हो तो प्लीज़ माफ कर देना, क्योंकि हमें कुछ लेना देना नहीं स्पेलिंग से, मेन है कॉन्सेप्ट, ठीक है। कैच को मैं कॉल कर रहा हूँ एंड कैच में गाइस कुछ इस तरीके से आपको इसको पास करना है, एरर को मैं कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। एंड अगेन यहाँ पे फैट एरो फंक्शन में चल देता हूँ इस तरीके से। आई आई थिंक मैंने कुछ गड़बड़ की, जी हाँ guys, call back function again same, and बाहर ये इस तरीके से। चलो दिस इज इट. यहाँ पे भी मैं चलता हूँ कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे गाइस ये जो एरर है उसको मैं पास कर दूंगा, तो जो एरर होगा सो होगा। सो दिस इज इट, इतना सिंपल था। कनेक्शन हमने क्रिएट कर ली डेटाबेस के साथ, हमने साथ ही साथ डेटाबेस भी क्रिएट करवा लिया। अभी मुझे क्या करना है गाइस, इसको रिक्वायर करना पड़ेगा अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक काम करता हूँ, यहाँ नहीं इसके ठीक नीचे चलता हूँ एंड नॉट यहाँ पे, यहाँ पे चलता हूँ, ये ज़्यादा बेटर इस स्पॉट रहेगा, राइट। यहाँ पे मैं चलता हूँ। सो इस तरीके से आपको सिंपली लिख देना है रिक्वायर, रिक्वायर लिखना है dot forward slash database forward slash con.
नाउ अब अगर मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ so three two one and all right एक और एरर है। New U R L parser to MongoDB एक सेकंड देखो गाइस आप खुद देख सकते हो यहाँ पे मुझे ये आ रहा है डेप्रिकेशन वार्निंग एक और। यूज़ ये जो पार्ट है, ठीक है, इसको मैं कॉपी करता हूँ एंड I think ये तो मैंने पास किया है ना यहाँ पे। ऑल राइट गाइस तो मैंने गलती ये कर दी कि मुझे ट्रू वैल्यू पास करनी थी, <laughs> मैंने फॉल्स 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 कर दी। लेकिन I hope अब आपके डाउट तो क्लियर पक्का हो गया होगा कि मैंने क्यों ये झट से ये तीनों के तीनों लिखे थे। यही होता है गाइस देखो आपको डेप्रिकेशन वार्निंग आता है, भाई नहीं ट्रू लिख। हमें नहीं मालूम बट ये बोलता है कि इस तरीके से करो, ठीक है। सो मैंने सेव की, एक सेकेंड not here यहाँ पे इस तरीके से मैंने लिख दी ट्रू कंट्रोल एस सेव करता हूँ। Now guys अब आप देखोगे कोई एरर नहीं है, कोई डेप्रिकेशन वार्निंग नहीं है। बेस्ट पार्ट ये सर्वर हमारा रन कर रहा है, हमारा कनेक्शन भी सक्सेसफुल हो चुका है। This is it इतना सिंपल था, ठीक है। मैं अब यहाँ पे चलता हूँ सिंपल। अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, अभी मैं करता हूँ, चलो अब हम ये जो website है ये कैसे क्रिएट हो रहा है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। क्योंकि हमारा डेटाबेस के साथ कनेक्ट हो चुका है, हमने हमारा जो मेन होम पेज था उसको भी क्रिएट कर ही लिया हमने, हमारा जो मेन होम पेज का जो रूट है वो भी यहाँ पे डिफाइन हो चुका है। सो गाइस अभी मुझे क्या करना है, देखो सोर्स के बाहर चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा गाइस सिंपली इस तरीके से व्यूज। ऑलराइट परफेक्ट। इसके अंदर मैं चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा index index dot H B S. Simple handle bars को मैं यूज़ करने वाला हूँ। Now again अब ये बात है कि जो हैंडल बार्स है उसको भी मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा। So control C control C C L S, इसको थोड़ा सा ऊपर लेके जाता हूँ, ठीक है। देखो guys it's again super duper easy. Basically we need a template engine. So H B S इस तरीके से मैं लिखता हूँ। सो ये क्या है, ये एक व्यू इंजन है, ExpressJS का व्यू इंजन है, हैंडल बार्स बहुत ही ऑसम है ये, ठीक है। आप देख सकते हो वीकली डाउनलोड्स इतने हैं। सिंपली इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुका है तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। Like we have a pug, we have E J S, तो इसी तरीके से मैं हैंडल बार्स यूज़ कर रहा हूँ जो कि मुस्टैच के अंदर आता है। क्लीन कर देता हूँ। अभी मुझे क्या करना, अगेन अपने कोड को रन करना है इस तरीके से। परफेक्ट, चलो ठीक है, बाकी मेरा सब कुछ हो चुका है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको हटा देता हूँ। आप देख सकते हो एच बी एस आ चुका है। कंट्रोल एस से फिलहाल इसको मुझे कोई नीड नहीं है। अभी फिलहाल मुझे कनेक्शन की भी बिल्कुल कोई नीड नहीं है। इतना हो जाने के बाद गाइस I just realise कि मैंने आपको स्टैटिक तरीका जो था वो तो दिखाया ही नहीं, राइट। तो मैं आपको क्या करता हूँ, डायरेक्ट डायनेमिक जाने से पहले मैं आपको स्टैटिक तरीका बताता हूँ कि वो कैसे करना है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वो जो स्टैटिक तरीका होगा, अगेन आपको क्या करना पड़ेगा, बाहर जाना है, ठीक, you know source के अंदर नहीं, एकदम बाहर आपका जो मेन रूट फोल्डर है वहाँ उसके अंदर आपको अगेन एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना होगा। आपको नाम देना होगा पब्लिक, ठीक है। इसके अंदर आपको अगेन एक न्यू फाइल क्रिएट करना होगा सी एस एस, आप चाहो तो जेएस भी कर सकते हो, एंड एक और न्यू नाम दे दी। फिलहाल अभी के लिए टाइम पास मैं बस दिखा रहा हूँ ये, ठीक है, कि ऐसा भी तरीका है अगर आपको डायनेमिक क्रिएट ना करना हो तो। तो index dot H T M L C S S पे मैं चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ because we need a style dot C S S ताकि मैं सी एस एस यूज़ कर सकूँ, सिंपल, ठीक है। एंड देखो अभी मैं क्या करता हूँ, HTML पे मैं चलता हूँ, सिंपली HTML, and थोड़ा सा कम जूम अगर मैं करूँगा ना तो मुझे ये एब्रीवेशन इतना छोटा क्यों दिख रहा है। ऑल राइट परफेक्ट, मैं <laughs> वही सोचूं इतना छोटा क्यों दिख रहा है यार मुझे वो। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ।
यहाँ पे मैं एच वन लिखता हूँ, ठीक है, सिंपल कंट्रोल एस सेव। यहाँ पे how are you लिख देता हूँ, how are you, simple control S save करता हूँ। सी एस एस पे मैं चलता हूँ, सी एस एस पे ये जो मेरा एच वन है उसको मैं कलर जो है वो फिलहाल के लिए अभी दे देता हूँ इस तरीके से और रेड, ठीक है। I don't know why मैं हमेशा रेड ही देता हूँ, चलो कोई बात नहीं। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक, इसके नीचे वो जो सी एस एस है गाइस उसको मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पर ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन C S S forward slash and then style dot C S S, perfect. अभी ये जो पार्ट है पब्लिक नाम का जो फोल्डर है इसको हम कहते हैं स्टैटिक फोल्डर, ठीक है। अगर आपको कंप्लीट पब्लिक फोल्डर के अंदर अगर आपने पूरा का पूरा एक website उठा के डाल दिया ना जिसमें सिर्फ H T M L and then C S S या बूटस्ट्रैप भी अगर यूज़ हो रहा हो तो हम अपने इस एक्सप्रेस एप्लीकेशन में बहुत ईजिली उसको इंक्लूड कर सकते हैं। देखो कैसे, ऐप पे मैं चलता हूँ, ठीक है। देखो अब मुझे ये बताना पड़ेगा कि मैं एक स्टैटिक website यूज़ करने वाला हूँ, I mean static folder मैंने क्रिएट की, उसके अंदर मेरी स्टैटिक website है उसको मैं यूज़ करना चाहता हूँ अपने इस ऐप के अंदर। सो क्या मैं वो यूज़ कर सकता हूँ? सो हम इस तरीके से रिक्वेस्ट पूछेंगे। So app dot use express dot static and now यहाँ पे आपको गाइस उस जो भी फोल्डर है you know उसका आपको पाथ देना है। अभी कैसे देंगे, देखो सिंपल है, पाथ देना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। That is setting the path में लिख देता हूँ सिंपल, ठीक है। एंड बेसिकली ये गाइस हमारे मिडिल वेयर्स होते हैं, हाँ, तो इसको भी मैं इस तरीके से मिडिल वेयर लिख के सेव कर देता हूँ। चलो ठीक है, अब मुझे पाथ सेट करना है, मुझे किसी भी तरीके से ये जो पब्लिक फोल्डर है उसका पाथ मुझे यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। कॉन्स्ट स्पेलिंग एकदम सही लिखता हूँ एंड अगेन रॉन्ग <laughs> कॉन्स्ट में लिख देता हूँ यहाँ पे स्टैटिक पाथ इक्वल टू, देखो guys it's super duper easy. मुझे एक और uh, जो कोर मॉड्यूल है node जिसका उसको मुझे इंक्लूड करना पड़ेगा। Const path equal to require में चलता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से, एक second, P A T H, I don't know मुझे क्यों सजेशन नहीं आया बट it's totally fine, ठीक है। नाउ मैं यहाँ पे चलता हूँ path dot, we have a join method, it's super duper easy. मुझे क्या करना है, यहाँ पे चलना है अंडरस्कोर अंडरस्कोर, एक second, underscore underscore D I R name, इसको मुझे ऐड करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अभी आप देख सकते हो मुझे वार्निंग मिल रही है because जिसके कारण मिल रहा है वो वार्निंग मुझे, ठीक है। अभी चलो सब कुछ परफेक्ट है। अभी एक काम करता हूँ, ये जो पार्ट है इसको भी मैं हटा देता हूँ क्योंकि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, इस वीडियो को मैं एकदम कंप्लीट ऑसम बेस्ट बनाना चाहूँगा, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ कंसोल डॉट लॉग, ये जो पार्ट है एंड यहाँ पे जाके अब मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या हो रहा है, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अभी देखो गाइस मुझे जो पाथ मिल रहा है ना, अगर ये जो मेरा मॉड्यूल रैपर के अंदर ये आता है अंडरस्कोर अंडरस्कोर डायरेक्टरी नेम, तो मुझे ई ड्राइव node जेस मेरा यूट्यूब एंड then उसके अंदर node dynamic and then source, मुझे सोर्स फोल्डर के बाहर जाके पब्लिक फोल्डर को एक्सेस करना है। सो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, इस तरीके से comma dot dot control S save. So guys अब आप देख सकते हो मैं सोर्स फोल्डर के बाहर चला गया मैं node डायनेमिक में आ गया। अभी उसके अंदर पब्लिक नाम का एक फोल्डर है, control S save and boom guys, ये देखिए पब्लिक आ गया। मुझे बस यही चाहिए। दिस इज इट गाइस. एक टाइम मैंने आपको ये बता दिया कैसे हो रहा है। अभी मुझे इसको दो बार और करना होगा फॉर डिफरेंट पर्पोज, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उस समय मैं डायरेक्टली ही कर दूंगा, ठीक है। सेम यही चीज़ को फॉलो करते हुए। सो इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट, इसको मैं हटा देता हूँ। दिस इज इट, ठीक है। इसको भी मैं हटा देता हूँ। अब भी इसको भी मैं अनकमेंट कर देता हूँ एंड बहुत ईजिली अब मुझे ये स्टैटिक पाथ मिल चुका है। एक सेकेंड कॉपी करता हूँ एंड then यहाँ पे मैं इसको पास कर देता हूँ। दिस इज इट गाइस. अब आप बेस्ट पार्ट ये देखोगे कि अब भी अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ and this is it guys, how are you, कैसा लगा आपको? अब डायरेक्टली मेरा जो मेन रूट पेज था ये हाई I am awesome के बदले क्या किया उसने, आई मीन एक्चुअल में वो इस पार्ट तक पहुंचा भी नहीं। जैसे ही हमारा code top to bottom approach में जा रहा था, जैसे ही उसने देखा अरे यहाँ पे एक मिडिलवेयर यूज हो रहा है जहाँ पे स्टैटिक फोल्डर यूज हो रहा है, इट मीन्स कि स्टैटिक पे जाते ही उसने क्या किया, हमारे जो पब्लिक के अंदर जो index dot H T M L था you know उसको इन्होंने पास कर दिया। दिस इज इट, इतना सिंपल है। लेकिन गाइस ये जो index dot H T M L इसकी मुझे बिल्कुल भी नीड नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैं कंप्लीट हैंडल बार्स को यूज़ करने वाला हूँ, अपना व्यू इंजन यूज़ करने वाला हूँ। वो कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। दिस इज इट, आपको पता चल गया है, लेकिन ये सी एस एस पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको फिलहाल के लिए अभी मैं क्लोज कर देता हूँ। इंडेक्स वाले पार्ट पे मैं चलता हूँ। एंड now guys दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेट is मैं बूटस्ट्रैप एंड जेक्वेरी इसमें इंक्लूड करने वाला हूँ। एंड मैं सीडीएन लिंक इंक्लूड नहीं करूँगा, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, राइट। सो मैं क्या करता हूँ, उसको आई मीन इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। It's super duper easy. Again इसको मैं करता हूँ close, C L S N P M, ठीक है, I and then simply bootstrap लिख दूंगा, स्पेलिंग से लिखना है। बूटस्ट्रैप जो भी लेटेस्ट है वो ऑटोमेटिकली फेच कर लेगा। एंड लेट्स सी क्या फेच किया इसने, four dot five dot three, all right, C L S. वापस मैं चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं चल के इस तरीके से लिख देता हूँ जे क्वेरी। एंड गाइस आज आपको एक ऑसम ट्रिक पता चलने वाला है कि अब आप बूटस्ट्रैप एंड जे क्वेरी को कैसे इंक्लूड कर सकते हो। ऑल राइट, ये जो हुआ three dot five dot one, चलो ठीक है, मैं वापस क्लीन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ और परफेक्ट, चलो ठीक है, वापस मैंने अपने node मोन को स्टार्ट कर दिया, connection server both are perfect. Package dot JSON file पे जाएंगे, we have our bootstrap and then we have our jQuery. मुझे इन दोनों को इंक्लूड करना है अपना मेन इस प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। सो वो कैसे होगा देखो गाइस, अगेन ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैं क्या करता हूँ, मेरा ये जो सेटिंग दी पाथ जो है, ठीक है, एंड ये जो मेरा मिडिल है, ठीक, उसके नीचे मैं चलता हूँ। एंड अब देखो एक काम करता हूँ, इसके नीचे नहीं इसके ऊपर ही मैं चलता हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है ना वो, राइट। सो देखो किस तरीके से होता है, ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। एंड आई थिंक कि गाइस अभी तक आपने शायद ये देखा नहीं था होगा। सो ऐप डॉट यूज, ठीक है, मुझे यहाँ पे उस रूट को मेंशन करना, डेट इज ये मेरा सी एस एस के लिए, I mean bootstrap dot main dot C S S, आपको याद है कुछ ऐसा होता था। तो उसको पाने के लिए गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, express डॉट स्टैटिक सेव जो मेरा मेथड उसको कॉल करूंगा। एंड अगेन मैंने आपको बता दिया था गाइस, ये जो पाथ डॉट ये जो ज्वाइन है इसको मुझे यूज़ करना है। अगेन सेम वही है, underscore underscore D I R name, ठीक है, कॉमा, देखो इस तरीके से सिंगल कोट डबल कोट्स आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, डॉट डॉट फॉरवर्ड स्लैश, ये काम करते हैं, इसको हटा देता हूँ थोड़ा सा कम, you know इस तरीके से लिख देता हूँ मैंने। node अंडरस्कोर मॉड्यूल से, सॉरी ये node अंडरस्कोर मॉड्यूल से लिखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अंडरस्कोर मॉड्यूल्स फॉरवर्ड स्लैश आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से यहाँ पे बूटस्ट्रैप। एंड स्पेलिंग एकदम सही लिखना गाइस, कहीं मिस्टेक मत कर दो वरना आप बोलोगे यार मेरा ये बूटस्ट्रैप तो इस पर इंक्लूड ही नहीं हुआ, ठीक है। उसके अंदर D I S T dist forward slash आपको लिखना पड़ेगा C S S, this is it, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ मैं। सो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, इंस्टेड ऑफ राइटिंग ये पूरा का पूरा कंप्लीट, इसको मैंने एक रूट सेट कर दिया, that is forward slash C S S. And अब पता है मैं क्या करूँगा, इंडेक्स डॉट जेएस पे जाऊँगा आ, इस तरीके से, एंड यहाँ पे मैं डायरेक्टली गाइस, अब देखो ये जादू है, आई I mean mean, आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है, मस्त लगने वाला है। That is कि मैं कितनी ईजिली उसको इंक्लूड कर सकता हूँ, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, लिंक सी एस एस का ही नाम रहेगा यहाँ पे, लेकिन ये जो एच रेफ है, ठीक है, हम क्या करते थे, डायरेक्ट सीरियल लिंक यूज़ करते थे। यहाँ पे मैं पता कैसे करूँगा, डॉट डॉट फॉरवर्ड स्लैश, ये देखो गाइस node मॉड्यूल्स आया था, मैं डायरेक्टली चाहूँ तो यहाँ पे भी जो मैंने फिर बूटस्ट्रैप लिखा इस तरीके से, ये भी मैं कर सकता था, लेकिन इतना लंबा करने से बेटर मैंने सोचा क्यों ना सी एस एस को मैंने रूट दे दी। अभी जो जस्ट अभी आया ये सब जो कुछ लिखने के बदले मैंने डायरेक्टली उसको इस रूट पे पास कर दिया डॉट सी एस एस पे, सिंपल एंड फॉरवर्ड स्लैश। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे जाके वो जो गाइस आपका बूटस्ट्रैप, ठीक है, ये स्पेलिंग बस सही लिखना, बाकी कुछ नहीं, डॉट मीन डॉट सिंपल। आप इसको चाहो तो इस तरीके से भी लिख ही सकते थे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आ, लिंक, एक सेकेंड, ये डायरेक्टली लिंक लिख नहीं सकता मैं, सो सी एस एस ये लिखना, ये node modules forward slash bootstrap forward slash dist forward slash C S S, यहाँ पे आप देख सकते हो मेन डॉट सी एस एस। तो यही तो मैंने किया, ये जो मेरा पार्ट था इसको गाइस इतना जो मेरा हिस्सा है इसको मैंने क्या किया, इसको मैंने यहाँ पे एक रूट दे दी ताकि अपने कोड को एकदम नीट एंड क्लीन रखूँ। और बाकी ये जो मेरा पार्ट है bootstrap dot main dot C S S, ये ग्रिड गलती से आया, इसको आप एकदम इग्नोर कर दो, इंक्लूड कर दो, तो गाइस ये ज़्यादा बेटर लग रहा है ना, इसलिए, ठीक है। कंट्रोल एस सेव से मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा पार्ट था, ठीक है, इसको वापस मुझे क्या करना है गाइस, इसको वापस मुझे गेट करना है एंड मुझे सेम अब ये दो बार और करना पड़ेगा। बोलो क्यों, अब बूटस्ट्रैप डॉट जेएस के लिए एंड then जे क्वेरी के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ जेएस, उसको पार्ट दूंगा, इसको मैं दूंगा जे क्यू, बेसिकली जे क्वेरी के लिए। तो node मॉड्यूल सेम है, बूटस्ट्रैप सेम है, डिस्ट सेम है, जस्ट here we have इस तरीके से जे क्वेरी जे एस आ जाएगा। एंड यहाँ पे गाइस ये जो पार्ट है इसकी हमें कोई बिल्कुल नीड नहीं है, मैं सिंपली चलूंगा इस तरीके से जे क्वेरी Forward slash and then dist, simple control S save करता हूँ, इतना सिंपल था ये, ठीक है। मेरा इतना काम हो चुका है। अभी मुझे जे एस एंड जे क्यू, अब देखो गाइस यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक इस जगह पे मुझे उनको क्या करना है, वहाँ पे इंक्लूड करना है, ठीक है। मुझे उन सबको वहाँ पे इंक्लूड करना है। सो मैं कैसे करूँगा, मैं चलता हूँ इस तरीके से स्क्रिप्ट, यहाँ पे मैं क्या करूँगा guys, I need to give this source, you know, इस तरीके से चलता हूँ। देखो अगेन node मॉड्यूल्स है, मैंने ऑलरेडी जे क्वेरी का एंड जे क्वेरी टॉप पे रखना गाइस, वरना मे बी <laughs> वो वर्क नहीं करेगा शायद। आपको बस टॉप पे रखना है जे क्वेरी को हमेशा। This is it. And यहाँ पे आप एक टाइप दे सकते हो, एंड टाइप जो होगा आपका टेक्स्ट फॉरवर्ड स्लैश, यहाँ पे आप दे दीजिए इस तरीके से जावास्क्रिप्ट। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। वापस इसी को मैं कॉपी करता हूँ। Now instead of J Q मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा J S, and instead of jQuery मुझे लिखना पड़ेगा इस तरीके से bootstrap, simple bootstrap dot J S, बाकी डिटो सब सेम है। एंड अब मेरा काम हो चुका है, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे अगर लेट्स से मैं एक बटन यूज़ करता हूँ फिलहाल अभी के लिए, एंड बटन ये क्या है, बटन सबमिट, सबमिट नीचे मुझे सिंपल बटन, उसको एक क्लास दे देता हूँ इस तरीके से, एंड बटन, एंड यहाँ पे मैं चल के button success, we all know कि सक्सेस अगर हम लिखते हैं तो हमें वो एक ग्रीन कलर मिल रहा होता है, राइट। तो इस तरीके से मैं चलता हूँ, दिस इज इट. अब गाइस मैंने क्या किया, अपना मैं व्यू इंजन यूज़ कर रहा हूँ, जहाँ पे मैंने ऑलरेडी इस तरीके से एक क्रिएट भी कर दी index dot H T M L, right. So guys मुझे क्या करना पड़ेगा कि मुझे अपने इस एक्सप्रेस एप्लीकेशन को बताना पड़ेगा कि मैं एक व्यू इंजन यूज़ कर रहा हूँ जो कि मेरा हैंडल बार से, प्लीज़ आप उसको सेट कर दीजिए, ठीक है। सो देखो कैसे होगा, ऐप मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऐप डॉट आपको अब सेट करना है, ठीक है, set and view engine set करना है ना अब आपको। सो इस तरीके से सिंपली आपको चल के यहाँ पे लिखना पड़ेगा view engine comma H B S, control S save कर देता हूँ, दिस इज इट. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, हाई I am awesome आ रहा है, ठीक है। <laughs> एंड वो इसलिए आ रहा है, मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जब आप इस तरीके से हैंडल बार्स को सेट कर देते हो, अब हम क्या चाहेंगे कि जब भी कोई हमारे होम पेज, हमारा जो इंडेक्स पेज पे विजिट करे तो उसको हाई I am awesome नहीं, मैं चाहूँगा व्यूज़ नाम के फोल्डर के अंदर जो मैंने index dot S B S करके जो मैंने फाइल क्रिएट किया वो मैं उसको रेंडर करवाना चाहूँगा। सो मुझे अब यहाँ पे एक न्यू मेथड मिलने वाला डेट इज़ रेंडर, एंड उसके अंदर ये डबल कोट्स सिंगल कोट्स कुछ भी आप लिख सकते हो, एंड सिंपली वो जो फाइल है, वो जो फाइल का नाम है उसको आपको यहाँ पे पास करना होगा इंडेक्स। अगर अबाउट अस का पेज है, मैंने याद है मैंने आपको कहा था, मैं आपको बीच में बताऊंगा। सपोज अगर कॉन्टैक्ट अस का पेज होता, सो कॉन्टैक्ट, एंड यहाँ पे आपको क्या करना होता है इस तरीके से कॉन्टैक्ट, इससे मतलब इतना डैम ईजी यार ये है कि नहीं। यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से एक new file contact dot H B S extension है हैंडल बार्स, सेम मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट का पेज, एज हो गया, चलो कोई बात नहीं।
अब बस देखना हमें ये है कि ये वर्क करता है या नहीं। अभी गाइस मैं करता हूँ एंड बूम गाइस ये देखिए ऑसम। एंड आप खुद देख सकते हो कि इंडेक्स पे मैंने कुछ कलर नहीं दिया था, ये मैं बूटस्ट्रैप फोर का जो क्लास है जो वो उसको मैंने इंक्लूड की है एंड वो मेरा बूटस्ट्रैप फोर एकदम परफेक्टली इंक्लूड हो गया है। अब वहीं अगर मैं चलता हूँ इस तरीके से कॉन्टैक्ट पे, ठीक है, कॉन्टैक्ट पे and this is it, contact का पेज। तो इतना सिंपल था यार ये पार्ट। फिलहाल अभी मुझे इसको नहीं चाहिए, चलो मैं रख देता हूँ फिलहाल अभी के लिए एंड इसको हटा देता हूँ, मुझे इसकी कोई नीड नहीं। दिस इज इट, ठीक है, मेरा इंडेक्स पेज हो चुका है। अभी मुझे इस इंडेक्स पेज पे काम करना पड़ेगा एंड बिलीव मी गाइस, अगर इस वेबसाइट को अगर आप मैं क्रिएट करने जाता हूँ तो मुझे बहुत ही ज़्यादा टाइम लगने वाला है, लेकिन फिर भी मैं करूँगा। लेकिन इसका जो सीएसएस का जो पार्ट होगा गाइस, उसको मैंने प्री इंस्टॉल नहीं बोल सकता, उसको मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है। तो जैसे जैसे मैं कोड लिखता जाऊँगा सीएसएस अप्लाई होता जाएगा, ऑटोमेटिक उसका जो एग्जीक्यूट होगी जो कोड हमें मिलना था वो हमें यहाँ पे मिलता जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मैं क्या करता हूँ देखो गाइस, अब मुझे ये वेबसाइट क्रिएट करना पड़ेगा। ये मेरा मेन इंडेक्स पेज है, मुझे नेव बार चाहिए। सो मैं चलता हूँ यहाँ पे बूटस्ट्रैप फोर एंड मैं इस तरीके से लिख देता हूँ नेव बार, ठीक है। सबसे बेस्ट है आपका ये गेट बूटस्ट्रैप वाला, यहाँ पे आपको चलना है। ये जो पार्ट है इसको बिना देखे करो कॉपी, ठीक है। एंड मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि गाइस मैं फिलहाल अभी यहाँ पे उसको एज इट इज़ रख देता हूँ एंड थोड़ी देर के लिए कम जूम करता हूँ, कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे चल के रिफ्रेश, सॉरी ये नहीं, मुझे बैक जाना पड़ेगा। एंड इसको अगर मैं अब रिफ्रेश करता हूँ and this is it guys. अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि हमने कितनी ईजिली नेव बार क्रिएट कर ली है कि नहीं, ये ऑसम, ठीक है। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि ये जो नेव बार है गाइस ये आपके हर एक पेज में होगा। सो हम क्या करेंगे, मैं चलता हूँ व्यूज़ पे, ठीक है। अभी मुझे इसका जो नाम है वो मैं चेंज करना हूँ, उसका जो नाम होगा गाइस मैं यहाँ पे एक सेकेंड, एक न्यू फोल्डर क्रिएट हो रहा है यहाँ पे, इसको मैं चलता हूँ रीनेम करता हूँ, मैं लिख देता हूँ इस तरीके से टेम्पलेट्स, स्पेलिंग एकदम सही लिखिए बस, अब बाकी कुछ नहीं। दिस इज इट, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, मुझे दो न्यू फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा। वन इज योर व्यूज, जो दूसरा होगा वो होगा आपका पार्शियल्स, ठीक है। ये बहुत ही एंड जो मैं लिख रहा हूँ ना जिस तरीके से, आपको भी डिट्टो वही लिखना है। ऑल राइट यार, मैंने ये शायद फाइल क्रिएट कर दी, इसको डिलीट करता हूँ, वापस यहाँ चलता हूँ न्यू फोल्डर, आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से पार्शियल्स, परफेक्ट। नाउ ये जो कॉन्टैक्ट ये जो है इसको मैंने यहाँ पे मूव किया व्यूज फोल्डर के अंदर, क्योंकि वो हमेशा व्यूज के अंदर ही रहने वाले। एंड दिस इज इट. अब ये मैंने इसलिए किया क्योंकि guys partials is like PHP अगर आपने यूज़ किया होगा तो वहाँ पे आपने इंक्लूड यूज़ किया होगा, जहाँ पे मे भी हो सकता है कि ये जो नेवबार वाला जो कोड है मुझे हर एक पेज पे लगेगा। तो आप क्या हर एक पेज पे इतना ज़्यादा कुछ यूज़ करोगे क्या? आई मीन आई मीन इस कोड को आप कॉपी करना देन वहाँ पे पेस्ट करना, नहीं, कोई नहीं चाहेगा। मैं चाहूँगा कि सिंपली क्यों ना कुछ ऐसा हो कि मैं सिर्फ नैब लिख दूँ, मेरा काम हो जाए, वो पूरा का पूरा कोड सिर्फ एक नैब लिखने से मुझे मिले, तो उसको हम बोलते हैं partials, partials files, right. So मैं चलता हूँ यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा नेवबार, एंड याद रखो आपका एक्सटेंशन एच बी एस होना चाहिए। एंड इस तरीके से मैंने पेस्ट कर दी, दिस इज इट. अब भी अगर पार्शियल्स को अगर आपको अपने मेन इसके अंदर यूज़ करना हो, you know अपना जो मेन फाइल है, तो गाइस उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, इन हैंडल बार्स में भी पग में अलग होगा, ईजीएस में अलग होगा, but in handle bars you have to write double curly braces, greater than का साइन एंड then उस फाइल का नाम, that is simply nav bar. और कुछ नहीं करना, बस इतना ही करना है। अब जितना भी पेज आप क्रिएट कर लो वहाँ पे अगर आप इस तरीके से नैव बार को कॉल करोगे आपका ये कंप्लीट कोड वहाँ पे आपको मिलने वाला है। सो ये है ना ऑसम। लेकिन अभी भी हमारा जो मेन एक्सप्रेस एप्लीकेशन है उसको कोई आइडिया नहीं कि ये पार्सल क्या चीज़ है। एंड वहाँ तो हमने बस इतना बोल दिया कि भाई ठीक है मैं तो एक हैंडल बार यूज़ करने वाला हूँ बस। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट जो पेज होता है, बाय डिफ़ॉल्ट जो फोल्डर सेट किया गया था वो था व्यूज़, लेकिन व्यूज़ नाम का तो कोई है ही नहीं। आप खुद देख लो हमारे इस एप्लीकेशन में व्यूज़ नाम का फोल्डर दिख रहा है आपको, दिखेगा वो लेकिन टेम्पलेट्स के अंदर। तो वो एक्सप्रेस एप्लीकेशन को कौन बताएगा भाई, हमारे एक्सप्रेस एप्लीकेशन को कौन बताएगा कि अब व्यूज़ जो है वो टेम्पलेट नाम का एक जो मेन फोल्डर है उसके अंदर आ चुका है। उसके अंदर साथ ही साथ हमने पार्सल्स भी ऐड कर दी ताकि मैं उसको भी यूज़ कर सकूँ। तो ये सब के सब जो डेटा है, ये जो बातें हैं, ये हमें शेयर करना है एक्सप्रेस के साथ, एप्लीकेशन के साथ, समझ रहे हो? तो वो कैसे होगा देखो, again it's super duper easy. मैं यहाँ पे चलता हूँ नाउ, uh, देखो गाइस उसके लिए मुझे पाथ सेट करना है सिंपली, ठीक है। तो पहले तो मैं वो टेम्पलेट एंड then वो पार्सल का मैं पाथ सेट कर देता हूँ। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे लिख दूंगा गाइस सिंपली इस तरीके से टेम्पलेट्स, ठीक है, जो मेरा फोल्डर का नाम है जो मैंने जस्ट अभी क्रिएट की, सो P L A T E S, उसके अंदर चल के मैं व्यूज़ का मैंने इस तरीके से पाथ सेट कर दी। इसी को ही मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ एंड इंस्टेड ऑफ व्यूज़ में जाऊँगा यहाँ पे पार्शियल्स। This is it, इतना सिंपल। अब ये जो स्टैटिक पाथ था यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से टेम्पलेट पाथ, ठीक है गाइस। शॉर्ट में रख दो, कोई ज़रूरी नहीं है कैप्स में रखना या जैसे भी आपको जैसा भी हो। एंड इसको मैं कर दूंगा इस तरीके से पार्शियल पाथ एंड स्पेलिंग एकदम सही लिखिए बस, पार्शियल पाथ, ठीक है। हालांकि ये आपके कॉन्स्ट वेरिएबल का नाम है तो आप कुछ भी लिख सकते हो। अब हमें इसको सेट करना है एक्सप्रेस एप्लीकेशन को बताना है, because हमने जो पाथ था वो तो हमने गेट कर लिया, ठीक है। ठीक, इसके नीचे मैं चलूँगा, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखो किस तरीके से हमें बोलना है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। That is app dot set, मेरा जो पहले व्यू इंजन था, आई I mean mean, मेरा जो पहले फोल्डर था जिसका नाम है व्यूज़, अब वो व्यूज़ नहीं रहा, अब वो हो चुका है मेरा ये वाला पाथ, ये this is it. जहां पहले व्यूज़ हमें डायरेक्टली मिल रहा था, अब मुझे वो मिलेगा टेम्पलेट्स नाम के फोल्डर के अंदर जाना, then आपको व्यूज़ मिलेगा। तो बेसिकली मैं बता रहा हूँ कि अब वो व्यूज़ फोल्डर आप कैसे गेट कर सकते हो एक्सप्रेस एप्लीकेशन को, ठीक है। एंड अब मुझे वो पार्सल्स यूज़ करना है, ठीक है, तो वो बहुत ईजिली कर सकता हूँ। उसके लिए गाइस हमें क्या करना पड़ेगा, इसके नीचे मैं चलता हूँ, we need to require handle bar, so const S B S equal to require, देखो किस तरीके से H B S, this is it, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली हमें एक मेथड uh, मिलता है जो बोलता है हैंडल बार्स डॉट रजिस्टर, ये देखो रजिस्टर पार्शियल्स। सिंपली अगेन आपको यहाँ पे वो जो पाथ है वो मेंशन करना है एंड that is ये वाला। So copy and then paste, This is it guys. So हमारा ये जो ऐप डॉट जे एस का जो पेज है ना गाइस, ये 80% कंप्लीट हो चुका है। सो गाइस सिंपली मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे भी मैं चलता हूँ, लेट्स सी क्या होता है। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड ऑल राइट गाइस, ये लोड होता जा रहा है, लोड होता जा रहा है एंड वो लोड क्यों हो रहा है अभी हम देखते हैं। Site is can not be reach, एक काम करते हैं यहाँ पे हम देखते हैं handle bars dot register partials. Guys कहीं तो कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, that is can not read property of register partials of undefined. All right, ये नैव बार है, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ we have our nav bar, simple nav bar है, नैव बार का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम होगा शायद यहाँ पे कहीं तो मैंने कुछ गड़बड़ किया है। All right, H B S dot register partials है, ना कि कॉमा। देखो गाइस इतना सिंपल। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, क्या ऑल राइट परफेक्ट ऑसम, सब कुछ परफेक्ट है। एंड अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, सी कितनी ईजिली हमें नैव बार आ रहा है, है कि नहीं ऑसम। एंड अगेन अगर आपको याद हो, अभी मैं क्या करता हूँ देखो, मैं यहाँ पे चलता हूँ नैव बार वाले पेज पे, इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। देखो यहाँ पे ये जो ड्रॉप डाउन है, ठीक है, पहले तो उस ड्रॉप डाउन को मैं हटाता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। ये जो लिंक वाला जो पार्ट है इसको मैं कंट्रोल सी एक दो, I think इतना परफेक्ट रहेगा। So here we have our about का पेज, राइट, our about. यहाँ पे गाइस हमें क्या था, यहाँ पे I think मैं खुद भूल गया, यहाँ पे we have home about service gallery contact, home about service. हालांकि मैंने गैलरी ऐड नहीं की गाइस, सो आप खुद से ऐड कर सकते हो। And then here we have our contact, ठीक है। ये डिसेबल किस लिए चाहिए भाई, कंट्रोल एस सेव, रिफ्रेश करता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये जो फॉर्म है इसकी भी मुझे कोई नीड नहीं है, it's super easy यार, इसकी भी हमें कोई नीड नहीं है, ठीक है। एंड आज के टाइम में तो गाइस बहुत सारे मतलब ऑनलाइन में आपको बहुत सारे फ्री वेबसाइट्स मिल, मिल जाते हैं, उसी को ही आप कॉपी करके गाइस उसको थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हो if you know H T M L and C S S, ठीक है। एंड ये जो आपको लेफ्ट साइड में दिख रहा है, हमें उसको राइट साइड में चाहिए। बिलीव में गाइस यहाँ पे मार्जिन राइट ऑटो जो लिखा है ना नेव बार वाले क्लास के बाजू में, आपको margin left and then auto कर देना, इतना सिंपल एंड परफेक्ट। देखो कितनी इजीली वो वहाँ पे चला गया। अभी देखो गाइस मैं चाहूँगा कि होम पेज पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, सो ऑलरेडी मैं होम पेज पे हूँ पहली बात तो <laughs> ठीक है, कोई नहीं, मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, सिर्फ एच वन मैं लिख देता हूँ होम पेज। सी क्या होता है, here we have our home page, ठीक है। अभी डिटो इसको मैं कॉपी करता हूँ एंड एंड इतना याद रखो गाइस, ये जो पार्ट था ना ये सिर्फ वन टाइम है, आपको ये थोड़ी मेहनत लगी होगी, ठीक है, लेकिन ये सिर्फ एक बार है, एक बार आपने इसको सेट कर दिया नाउ अब आप कितने भी पेजेस कितने भी पार्सल्स कुछ भी ऐड कर दो गाइस सब चलने वाला है, ठीक है। कॉन्टैक्ट पे मैं चलता हूँ, एक second, and then paste, this is it. And instead of home page I will go with contact page. तो सिंपली मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ये मेरा होम पेज एंड कॉन्टैक्ट पे देखो गाइस कॉन्टैक्ट पेज आ नहीं रहा है, ठीक है। एंड वो इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि अब आपको क्या करना पड़ेगा, नेव बार पे जाना है, we have our H ref, ठीक है। यहाँ पे जाके क्या करना है, फॉरवर्ड स्लैश कॉन्टैक्ट। बेसिकली आपको वो रूट मेंशन करना है कि अगर कोई इस पर क्लिक करता है तो वो किस रूट पे विजिट होगा। एंड यही सेम रूट गाइस आपके यहाँ पे डिफाइन होने चाहिए, जो कि मैंने ऑलरेडी कर रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। कॉन्टैक्ट पे गया तो हमें रेंडर करवाना है कॉन्टैक्ट वाला पेज, एंड वो जो कॉन्टैक्ट वाला पेज है वो होगा ये वाला पेज। एंड अगर ये वाला पेज हुआ तो यहाँ पे we will get contact page, simple, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, अभी मेरा होम पेज है, बट द मोमेंट मैं कॉन्टैक्ट पे क्लिक करूँगा एंड बूम गाइस, देखो मेरा नैव बार कुछ नहीं हो रहा, nav bar as it is है। एंड मैंने कुछ किया भी नैव बार के लिए, पार्शियल्स, मेरा पार्शियल्स नैव बार अपने जगह बिंदास आराम कर रहा है, क्योंकि कल के दिन अगर मुझे गैलरी के बदले पोर्टफोलियो ऐड करना रहा you know, तो देखो गाइस मुझे अलग अलग नहीं करना है, मतलब कॉन्टैक्ट में जाके पोर्टफोलियो करो, इंडेक्स में जाके कुछ नहीं। एक बार अगर मैं चेंज कर देता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो होम पे भी, सॉरी कॉन्टैक्ट पे भी पोर्टफोलियो, होम पे भी portfolio. So this is the beauty of your partials file, ठीक है। मैंने आपको बताया था वीडियो में कि आप बिल्कुल टेंशन मत लो। अगर इस तरीके से अभी फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, कॉन्टैक्ट पे क्लिक करा तो कितनी स्मूथ स्क्रोलिंग के थ्रू वो नीचे जा रहा है। एंड यहाँ पे देखो अगर आपको वो नहीं चाहिए तो आप इस तरीके से कॉन्टैक्टर्स का पेज क्रिएट कर सकते हो। एंड ये देखो होम पे अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो गाइस अभी भी वो कॉन्टैक्ट पे, एंड उसका रीज़न ये है कि होम पे मैंने बस अब आपको क्या करना है गाइस, रूट ही तो सेट करना है। सिंपली इस तरीके से लिख दोगे तो भी आपका होम पेज, नैव बार के बदले मैं लिख दूंगा इस तरीके से थापा टेक्निकल, स्पेलिंग से लिखता हूँ, कंट्रोल एस सेव। यहाँ पे भी एच रेफ के बदले आपको कॉमा देना है, दिस इज इट. एंड अब मैं रिफ्रेश करूंगा, सो ये देखो ये मेरा होम पेज, कॉन्टैक्ट पेज, ये मेरा होम पेज। तो ये भी, ये भी, ये भी सब मेरे काम कर रहे हैं। लेकिन ये जो मेरा कॉन्टैक्ट है गाइस, इसको मैं as it is he H ref रखने वाला हूँ, क्योंकि वो बस आप लोगों को बिल्कुल ऐसा निराशा ना हो कि यार कंप्लीट बोला लेकिन ये तो सिर्फ सिंगल पेज था। सिंगल पेज डबल पेज कुछ नहीं होता है, सब सेम है। अगर आपको एक पेज बनाना आ गया तो बाकी पेज में तो खाली एच रेफ भी तो देना है, खाली लिंक ही तो करवाना है, और बाकी सब तो सेम ही है, सिंपल है कि नहीं। अभी कॉन्टैक्ट आईडी रखूंगा इसको मैं, आपको बाद में पता चल जाएगा ये क्या चीज़ है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, देखो गाइस अभी इट्स सुपर डुपर ईजी, मेरा इतना काम हो चुका है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अभी मुझे अपना जो मेन इंडेक्स पेज है उसके साथ खेलना है। यहाँ पे देखो कैसे मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा कॉन्टैक्ट पेज इसको हटा देता हूँ। नैव बार की मुझे अभी बिल्कुल नीड नहीं है, ऐप डॉट जेएस की भी मुझे बिल्कुल नीड नहीं है। अब हम प्योर अपना जो स्टैटिक website है उसको पहले क्रिएट कर लेते हैं। सो कैसे देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, एक डिव यूज़ करता हूँ, इसको एक क्लास देता हूँ कंटेनर अंडरस्कोर फ्लूइड, आप कुछ भी दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एंड मार्जिन टॉप मुझे ऊपर से पाँच का डिफरेंस चाहिए, सिंपल इस तरीके से मैंने लिखा। अगर हम ना लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन मैंने ऑलरेडी कोड लिख रखा है इसलिए मुझे मालूम है, ठीक है। एंड मुझे यहाँ पे रो चलना है, बिकॉज अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो पार्ट है एक लेफ्ट साइड को है, दूसरा राइट साइड को, एंड ग्रिड सिस्टम की मदद से मैं बहुत ईजिली इन दोनों को सेपरेट कर सकता हूँ।
सिंपली इस तरीके से कॉल मीडियम डिवाइसेस पे गाइस मुझे टोटल दस का स्पेस चाहिए एंड मैं चाहूँगा मोबाइल पे कंप्लीट बारह एंड मैं चाहूँगा दोनों एकदम सेंटर पे हो, I mean both left and right side से मुझे स्पेस मिल रहा हो, ठीक है। अभी ये जो कोड है इसको मैं कॉपी करता हूँ, ये बेसिकली मुझे नैप बार पे भी लगने वाला है। ये जो पार्ट था ये बेसिकली मुझे नैप बार पे भी लगने वाला था। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक काम करता हूँ, not here, एकदम टॉप पे यहाँ पे, एंड ये जो तीन पार्ट है इसको हटाता हूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ ताकि उसको मैं एकदम परफेक्टली सेंटर पे दिखा सकूँ। अगर अब मैं रिफ्रेश करूँगा तो गाइस आप देखो कितनी परफेक्टली उस तरीके से सेंटर पे आ गया है कि नहीं। लेकिन ऊपर आपको जो गैप दिखाई दे रहा है वो because of this margin top five. अब आपको पता चल गया होगा क्या हो रहा था, ये देखो गाइस। एंड ये जो आजू बाजू जो है वो उसका मैं हैंडल कर दूंगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। एज it is अभी मैं रखता हूँ, ठीक है। इतना मेरा पार्ट हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हीरो सेक्शन स्टार्ट, स्पेलिंग सही लिखना है, दिस इज इट. इसी को मैं कर लेता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हीरो सेक्शन एंड्स, परफेक्ट। चलो ठीक है। अभी मुझे क्या करना है गाइस, ये बेसिकली मैंने अपना एक आ, कहते हैं ना गाइस, जब भी हम website क्रिएट करते तो लेफ्ट एंड राइट में जो एक स्पेस है उसको मेंटेन रखना पड़ता है। तो आप देख सकते हो एकदम सब कुछ एकदम स्ट्रेट है, एकदम स्ट्रेट है। मैंने कोई स्केल यूज़ नहीं की, कुछ यूज़ नहीं किया, सब कुछ एकदम स्ट्रेट है ये, ठीक है, परफेक्ट। देखो अभी मैं क्या करता हूँ, मुझे इसके एक सेकेंड मुझे वापस यहाँ पे चलना पड़ेगा, मुझे एक डिप क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे क्लास देता हूँ रो, क्योंकि अब मुझे छः छः का गैप देना दोनों में, ठीक है। तो सिंपली मैं चलता हूँ इस तरीके से, यहाँ पे देखो मैं चाहूँगा कि मेरा जो मीडियम डिवाइसेस है उस पर वो छः स्पेस ले, लेकिन जो मेरा मोबाइल डिवाइसेस है उस पर वो कंप्लीट बारह स्पेस ले ले, ठीक है। यहाँ पे इसको मैं क्लास देने वाला हूँ that is hero text. And यहाँ पे गाइस मैं देखो क्या करता हूँ, अभी एज इट इज़ छोड़ता हूँ फिलहाल के लिए तो <laughs> ठीक है। एंड हाँ एक और चीज़, यहाँ पे मैं ऑर्डर नाम का ये जो प्रॉपर्टी वो मैं देना चाहूँगा, दैट इज़ ऑर्डर मीडियम में। जब तक ये मीडियम में रहेगा तो ये एकदम लेफ्ट साइड में रहेगा, बट जैसे ही ये मोबाइल डिवाइस पे आता है इसका जो ऑर्डर होगा वो बॉटम, एक मतलब नीचे। इसलिए तो गाइस अगर इसको मैं इंस्पेक्ट करता हूँ तो आप देखोगे कि टाइटल नीचे है और ये ऊपर है, बिकॉज मैं ऑर्डर सेट कर रहा हूँ। सेम इसी को ही मैं करता हूँ, एक सेकेंड, कॉपी, यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट, यहाँ पे फिलहाल के मैं लिख देता हूँ right side, control S save, ठीक है। यहाँ पे देखो गाइस बहुत ज़्यादा ईजी है। एंड यहाँ पे भी सेम, सॉरी यहाँ पे अब ये वन रहेगा एंड ये जो ऑर्डर है ये जीरो, क्योंकि इमेज को अब मुझे ऊपर करना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा देखो, it's super duper easy, that is कि डायरेक्टली मुझे एक एच वन चाहिए जहाँ पे मैं ये कॉपी करने वाला हूँ, सिंपल, ठीक है। एंड मुझे अगेन एक और एच वन चाहिए जिसपे मैं इसको कॉपी करने वाला हूँ एंड इसको मैं करता हूँ इस तरीके से पेस्ट, ठीक है। आ, बाकी इतना कुछ नहीं, पैराग्राफ यहाँ पे, एंड जो मेरा पैराग्राफ होगा गाइस वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट एंड ऑब्वियसली ये जो पार्ट है गाइस आपको थोड़ा सा लग रहा होगा ये कैसे हुआ होगा वहाँ पे, क्योंकि वो थोड़ा सा डार्क है, तो उसके लिए मैंने स्पैन टैग यूज़ किया, बिकॉज स्पैन कभी भी लाइन को ब्रेक नहीं करता है, एल्स अगर आप डीप यूज़ करोगे तो लाइन को ब्रेक कर देगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक क्लास देना चाहूँगा दैट इज़ मेरा सिंपली बोल्ड, style, control S save करता हूँ, this is it. ये इतना ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ वापस, मुझे बटन चाहिए एंड ये टाइप सबमिट नहीं चाहिए भाई मुझे, सिंपल इसको एज it is ही मैं रखूँगा। इसको एक क्लास दे देता हूँ जिसका नाम होगा गाइस बटन स्टाइल, ठीक है, बटन का स्टाइल सिंपल। एंड इसको मैं B T N and then वो जो हुबर इफेक्ट हो रहा है because of this button primary, ठीक है। एंड वो कैसे हो रहा है मैं आपको बताता हूँ, आप बिल्कुल टेंशन मत लो। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गाइस सिंपली इस तरीके से रीड मोर, ठीक है, इतना मैं लिखता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। सो गाइस अब आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा एकदम परफेक्टली लेफ्ट साइड में। एंड वो जो इमेज है, एंड I think मैंने अभी तक इमेज कॉपी नहीं की, सो गाइस मैं इमेज कॉपी कर लेता हूँ। ऑलराइट गाइस, अब आप देख सकते हो कि मैं अपना ये जो मेरा जो मेन रूट फोल्डर है वहाँ पे मैं आ चुका हूँ सिंपली, ठीक है। मुझे क्या करना है, जो मेरे इमेजेस है वो सारे मेरे स्टैटिक फोल्डर के अंदर रहते हैं, that is मुझे पब्लिक फोल्डर के अंदर उसको ऐड करना है। सो मैं जाता हूँ पब्लिक के अंदर, यहाँ पे ऑलरेडी सी एस एस है, आप देख सकते हो गाइस ऑलरेडी सी एस एस है। यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ एंड then paste कर देता हूँ, this is it. And images में मेरे पास ऑलरेडी इमेजेस है, आप देख सकते हो दो एस बी जी है, एक पी एन जी। बेसिकली मेरे पास सिर्फ दो ही इमेज को मुझे यूज़ करना है। एंड I know guys आप में से बहुतों का रिक्वेस्ट आता है कि आप ये इमेजेस कहाँ से यूज़ करते हो। सो गाइस ये मैंने इमेजेस कहाँ से यूज़ की उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, सो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत पहले इसको इंस्टॉल करके रखा था जब मैंने प्रोजेक्ट क्रिएट किया था। एंड there are many, आपको खाली क्या करना है, फ्री इलिस्ट्रेशन इमेजेस, बस इतना लिख दीजिए, आपको पता चल जाएगा कहाँ कहाँ से कितने फ्री इमेजेस मिलते हैं, ठीक है, आपको मतलब मज़ा आ जाएगा। चलो ठीक है, आपको पता चल गया ट्रिक क्या है, फ्री इलस्ट्रेशन इमेजेस, बस इतना आपको लिखना है, या वेक्टर इमेजेस। चलो ठीक है, एंड don't worry, इस बार जो इमेजेस है उसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो मैं नहीं चाहता कि आप खाली हाथ जाओ, नॉलेज तो मिल ही रहा है लेकिन साथ ही साथ बहुत कुछ आपको न्यू ट्रिक पता चल रहा है कि नहीं, ऑसम है। सो गाइस मैं क्या करता हूँ, फिगर टैग यूज़ करता हूँ सिंपली। फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, HTML5 वाले बोलते हैं भाई इमेजेस को you know use करने से पहले फिगर टैग यूज़ करो। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। एंड the best part ये ना कि गाइस अब मुझे डायरेक्टली इमेजेस लिखना है, यहाँ पे मुझे कोई रूट सेट नहीं करना कि यार मैं तो क्या हूँ, मैं तो इस टेम्प व्यूज़ के अंदर हूँ, फिर मुझे टेम्पलेट के बाहर जाना है, फिर पब्लिक फोल्डर के अंदर जाना है, फिर इमेजेस के अंदर जाना, कुछ नहीं है ऐसा। सिंपली इमेजेस लिख दो, ऑटोमेटिक एक्सप्रेस हैंडल कर देगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी वो सब कुछ सेट कर चुका है, ठीक है। ऑल्ट पे आप लिख सकते हो hero section, hero section image, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, ऑल राइट पाथ तो दिया ही नहीं मैंने यार। यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस, इसका जो नाम होगा that is growth, G R O W T H dot S B G file में यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि एस बी जी फाइल बहुत ऑसम है। And this is it guys, ये देखो कितनी ईजिली आ गया यार, ये है कि नहीं, कितना ऑसम ये, ये देखो सब ऑटोमेटिक सेट है ये। एंड now finally guys हमारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, बस अब हमें सी एस एस इंक्लूड करना है ताकि जो अभी ये कुछ आ, इस तरीके से दिखाई दे रहा है उसको मैं कुछ ऐसा कर सकूं। एंड बिलीव मी, मैंने सी एस एस के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाए, मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप प्लीज़ अगर सी एस एस का आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है तो आप उसको एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, यहाँ टॉप पे भी आप देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिए, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ गाइस, मैं अगेन सी एस एस ऐड करता हूँ। देखिए सो गाइस आप देख सकते हो मैं again public folder C S S ये वाला जो पार्ट है इसको मैं करता हूँ डिलीट एंड जस्ट मैंने जो अभी कंप्लीट मेरा जो सीएसएस का जो फाइल है उसको मैंने कर दी ऐड, ठीक है। अब आप जादू देखो, so three two one and boom guys. All right, एक सेकेंड, एक सेकेंड, माय मिस्टेक गाइस, अभी तक मैंने सीएसएस एक्चुअली ऐड नहीं की, you know. <laughs> चलो कोई नहीं, मैं यहाँ पे चलता हूँ, सीएसएस स्टाइल नहीं लिख सकता, मुझे सीएसएस फॉरवर्ड स्लैश स्टाइल लिखना है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, so three two one and boom guys, ये देखो कितना ऑसम है ये, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे, जो आप देख सकते हो कि थोड़ा सा परफेक्ट नहीं हुआ ये, राइट। सो गाइस मैं क्या करता हूँ, सीधे अपने नैव बार के अंदर मैं चलता हूँ। देखो ये जो मेरा कंटेनर फ्लूइड जो मैंने लिखा है ना, यहाँ पे गाइस मुझे नैव बार मैंने एक स्टाइल ऐड किया था, that is nav bar style, ठीक है, ताकि अगर मैं ध्यान से दिखा सकूँ आप लोगों को। यहाँ पे जो साइड में आपको बहुत गैप दिख रहा है, यहाँ पे भी आपको गैप दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो वो इसमें मैं वो बैकग्राउंड कलर ऐड कर दूंगा एंड इनके बीच में आप देख सकते हो बहुत ही कम गैप है, I mean about के ऊपर और नीचे देखो बहुत कम गैप है। So padding top and bottom P Y, it means both top and bottom में मैं तीन का गैप देने वाला हूँ। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, देखो ये कितना ऑसम दिखाई दे रहा है मुझे। ये मेरा हंड्रेड देखो ऑसम हो गया। ये थापा टेक्निकल बहुत छोटा दिखाई दे रहा है आपको, राइट। तो उसको भी मैं बहुत इजीली टैकल कर सकता हूँ बाय सिंपली राइटिंग। ये देखो ये मेरा नेबा ब्रांड आपको दिखाई दे रहा होगा, राइट। यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक आईडी यूज़ करता हूँ जिसका नाम होगा लोगो, क्योंकि मैंने लोगो को स्टाइल दे रखा है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, so here we have our Thapa technical. लेकिन फिर भी गाइस आप देख सकते हो कि ये और ये ऑलमोस्ट सेम है एंड आप देख सकते हो थापा टेक्निकल। एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ public C S S style dot C S S. यहाँ पे गाइस अगर मैं आपको दिखाऊं, सो नैप बार स्टाइल में देखो मैंने बैकग्राउंड कलर दिया था एंड हल्का सा बॉक्स शैडो आपको दिख रहा होगा। ये देखो गाइस लोगो मैंने कुछ इस तरीके से लिखा है, हालांकि मुझे फ्लोट लेफ्ट लिखने की कोई नीड नहीं है, ठीक है, हटा देता हूँ उसको। ऑल राइट, मैं एक काम करता हूँ, मेरा ये जो फॉन्ट साइज आपको दिखाई दे रहा है इसको मैं हटाता हूँ गाइस, थ्री पॉइंट फाइव रैम में लिखता हूँ because मैं रैम भी यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। एंड एक काम करता हूँ कि that is, एक बार रिफ्रेश करूँ तो थोड़ा सा कम छोटा हो गया, चलो ठीक है। लेकिन गाइस मुझे ये कैपिटलाइज में चाहिए था, ठीक है। So text transform instead of upper case I want, all right, मुझे सजेशन नहीं आ रहा है तो इम्तिहान की गड़ी स्पेलिंग सही है कि रॉन्ग है, कैपिटलाइज एंड बूम गाइस, देखो टी कैपिटल। एंड एक काम कर सकता हूँ मैं नैप बार पे चल के एक स्पेस दे देता हूँ ताकि मेरा जो दोनों टी है वो कैपिटल हो जाए, थापा टेक्निकल एंड ऑसम। देखो परफेक्ट, इतना ऑसम था ये। एंड बिलीव मी गाइस ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है, आप देख सकते हो। इस वीडियो का सोर्स कोड कैसे पाना है गाइस उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। एंड ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है गाइस हीरो टेक्स्ट का एच वन, मैंने कुछ इस तरीके से कोड लिख रखा, font size, line height, text shadow, letter spacing, colour, letter spacing and then text transform. इतना सिंपल है। एंड बिलीव मी गाइस ये ज़्यादा कुछ है भी नहीं, मतलब मैंने कोई एडवांस कॉन्सेप्ट यूज ही नहीं किया, like we have pseudo elements, pseudo selectors, एकदम हाई फाई जो रहते हैं ना वो मैंने कुछ यूज नहीं किया, एकदम प्योर बेसिक सीएसएस रखा है जहाँ पे मतलब आप, आपको मजा आ जाएगा, इतना ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। एंड आप लोग गाइस निराश ना हो, आप लोगों को ऐसा लगे यार इसने तो सीएसएस बताया नहीं, सीएसएस का कोड मैं बिल्कुल फ्री में आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। बाकी सब तो आप वीडियो देख के कर ही लोगे मेरे साथ साथ, लेकिन सीएसएस के जो पूरा का कंप्लीट कोड है मैं फ्री में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। बस वीडियो को एंड तक देखिए किस तरीके से हो रहा है, मेन डायनेमिक कैसे वर्क कर रहा है वो समझना जरूरी है, ये कॉन्टैक्ट अस का डेटा डेटाबेस पे कैसे जा रहा है, डेटाबेस कैसे क्रिएट हो रहा है, वो सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ना कि ये सीएसएस। सीएसएस बहुत ईजी है फिलहाल अभी के लिए, सिंपल। मेरा इतना काम हो गया, मैं अब चलता हूँ गाइस। अब मैं डायरेक्टली करते जाऊँगा, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा कुछ है भी नहीं वेबसाइट में इतना। अब देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये जो मेरा पार्ट है डैट इज़ ये वाला, मुझे परफेक्टली एकदम सेंटर पे चाहिए, आई मीन वर्टिकली, ठीक है, तो मैं बहुत ईजिली कर सकता हूँ। ये जो मेरा पार्ट है आपको याद है मैंने यहाँ पे बताया था, सही टाइम आने पे मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे मैंने कुछ छोड़ा हुआ है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ guys, and the worst part है कि मुझे सजेशन नहीं आ रहा है, वरना मैं बहुत ईजिली गाइस, मुझे मतलब टाइम भी नहीं लगता, क्योंकि मुझे नाम तो याद है क्या है, जस्टिफाई कंटेंट। अब मुझे पूरा टाइप करना पड़ रहा है मैनुअली, सो मैं लिख देता हूँ स्टार्ट, सिंपली स्टार्ट लिख देना guys. Here you have to write align items and I don't know guys मैं क्यों इतनी स्पेलिंग मिस्टेक करता हूँ। अलाइन आइटम्स आपको लिखना पड़ेगा सेंटर। लेट्स सी क्या होता है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चल के रिफ्रेश करता हूँ। आई थिंक सब एक लाइन में <laughs> परफेक्ट, सब एक लाइन में आ गए, आई मीन रो बन गया एक, ठीक है। तो आपको सिंपली लिख देना है फ्लेक्स एंड देन कॉलम, आपको बस ये कोड लिख देना है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, सो सब एक के नीचे एक ऑटोमेटिक आ जाएंगे जो मुझे चाहिए था। एंड एक गड़बड़ हो गई है, एंड दैट इज कि मैंने कहाँ गड़बड़ कर दी, जस्टिफाई कंटेंट स्टार्ट नहीं लिखना था, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर मुझे लिखना था। तो आई थिंक अब ये सेंटर पे आएगा मुझे, लेकिन सब लेफ्ट साइड पे चाहिए। एंड अलाइन, अब गाइस आपको पता चल गया होगा क्योंकि मैंने दो बार किया तो आपको पता चल गया कि कोड किस तरीके से हो रहा है। देखो मतलब कितनी ईजिली हमारा ये काम हो चुका है, है कि नहीं, कितना ऑसम है देखो। ऑलराइट, अब उसी तरीके से वी हैव और अबाउट अस का page, and believe me guys about us का पेज तो सुपर डुपर ईजी होने वाला है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ अबाउट अस की पेज क्रिएट करने के लिए इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ पेस्ट करता हूँ। हीरो सेक्शन जो मैंने लिखा है यहाँ पे मैं चल के लिख देता हूँ इस तरीके से simply about us start and then ends. यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है। अब ये बहुत ही ऑसम पार्ट पता है क्या है, अब ऑसम पार्ट है कि गाइस मैं सभी डेटा को अब पार्शियल फाइल्स के अंदर इंक्लूड करने वाला हूँ, ताकि कल के दिन अगर मुझे ये डेटा कहीं और यूज़ करना पड़े तो मैं सिंपली जैसे मैंने नेवबार को कॉल किया मैं अबाउट अस करके कॉल करना चाहूँगा, सिंपल, ठीक है। सो देखो ये जो है ये एज इट इज ही रहने वाला है। सो मैं क्या करता हूँ गाइस, ठीक इन दोनों के बीच में ठीक रो के ऊपर, हाँ पहला रो नहीं, ये जो पार्ट है ये तो मैं क्या कर रहा हूँ लेफ्ट एंड राइट साइड में स्पेस देने के लिए इस तरीके से मैंने रखा है, एक एक कॉलम का स्पेस दे रहा हूँ क्योंकि टोटल बारह होते हैं, एंड एम एक्स ऑटो की मदद से मैं दोनों को सेंटर पे रख रहा हूँ, ठीक। यहाँ पे मुझे अब ये चाहिए ना about us and then grow your business, ये जो मेरा पार्ट है। सो मैं क्या करता हूँ सिंपली यहाँ पे चलता हूँ एच वन, ये मेरा about us, and I think मैंने इसको कुछ तो भी क्लास दे रखा है that is simply text centre, ठीक है। आप चाहे तो डायरेक्टली टाइपोग्राफी भी यूज़ कर सकते हो, बूटस्ट्रैप फोर जो प्री डिफाइन हमें दे रहा होता है, एंड मेन हेडिंग, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ पैराग्राफ एंड इसको मैं कर लेता हूँ copy and then paste, control S save करता हूँ।
यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको एक क्लास दे देता हूँ, that is simply same guys text center है। एक काम करते हैं, इसे कोई कॉपी कर लेता हूँ ना मैं, है कि नहीं, किस लिए बार बार लिखना उसको। एंड this is it. अभी जो मेन है ना, मेन के बदले मैं लिख देता हूँ सब हेडिंग, this is it. इतना मेरा काम सिंपल हो चुका है। अभी ये जो मेरा राइट साइड था इसको हटाता हूँ, इसको मैं टॉप पे रखता हूँ एंड ये जो मेरा लिखाई वाला जो पार्ट है उसको मैं राइट कर देता हूँ। यहाँ पे बेसिकली इमेज स्विच कर रहा हूँ मैं, ऑर्डर ऑटोमेटिक स्विच हो जाएंगे। आ, एक काम करता हूँ, ऑर्डर को तो मारो गोली, ऑर्डर मुझे जैसा है वैसा ही चाहिए। सो ऑर्डर मैंने हटा दिया, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अभी सिर्फ इतना मैं लिखता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। सो गाइस अब आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, जो कि सेम अबाउट अस है, खाली इमेज चेंज करना है और मुझे कंटेंट चेंज करना है। आप देख सकते हो कितना ऑसम था ये, ये देखो, है कि नहीं। एंड the best part ये कि गाइस <laughs> उन्होंने इसको चेंज नहीं किया, जबकि मैंने ये परफेक्टली लिखा है। और राइट, हाँ एक और चीज़, एक और चीज़, अगर आप अबाउट अस यूज़ कर रहे हो, ठीक है, सो गाइस हर एक को मैंने क्या किया हुआ है कि टॉप पे जाके एक आईडी दे रखी है, ताकि हर एक का ये जो अबाउट अस और ये जो पार्ट है and then our service and ये वाले जो पार्ट है एंड ये वाला जो पार्ट है सब सेम रहे, ताकि मुझे बाबा कोड ना लिखना पड़े उनके लिए, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे अबाउट, ठीक है, इस तरीके से अबाउट, आप समझ रहे हो, मतलब जितना सिंप्लीफाइड वर्जन आप यूज़ कर सकते हो उतना आपको करना है। एंड यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से अबाउट आईडी, ठीक है। The moment में इतना लिखता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, बूम गाइस, ये देखो, इतने में तो आपको कोई डिफरेंस पता भी नहीं चल रहा होगा, सेम है देखो, है कि नहीं, इतना ऑसम ये मेरा पार्ट है। एंड बेस्ट पार्ट है कि अगर आप मैं अबाउट पे क्लिक करूँगा कुछ होगा नहीं, क्योंकि चलो ठीक है, वो क्योंकि वाला जो पार्ट है वो मैं थोड़ी देर में बताता हूँ, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, अभी मुझे इमेज चेंज करना है, सिर्फ इमेजेस तो चेंज करना है, ठीक है। मैं ग्रोथ पे चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिख दूंगा about dot S B G and this is it. यार इतना ज़्यादा सिंपल है ये देखो। And all right guys, actually about पे ये आया था, देखो कितनी ईजिली ये हो गया मेरा पार्ट, है कि नहीं। नाउ ये वाला जो पार्ट है इसको मैं इस तरीके से कर लेता हूँ कॉपी सिंपली, एंड यहाँ पे इन्होंने आई I mean mean, मैंने ये जो लिखा था इसको मैं हटाता हूँ। Simple we are the professional, ये जो ग्रो your business को मारो गोली, एंड ये जो पार्ट मैंने लिखा है इसको मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं चल के इसको इस तरीके से लिख देता हूँ। एंड हाँ एक काम मैं कर सकता हूँ that is कि फिलहाल यहाँ पे मैं चल के लिखता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, क्योंकि अगर आपने नोटिस किया होगा थापा टेक्निकल जो है थोड़ा सा बोल्ड है, उसका कलर थोड़ा अलग है, राइट। सो ये जो थापा टेक्निकल है इसको यहाँ से हटा के मैं यहाँ पे रख देता हूँ। एंड ये जो मेरा पार्ट था welcome to वाला, इसको यहाँ से हटा के मैं यहाँ पे, क्योंकि ऑलरेडी मैं सेम वही चीज़ कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक सेकेंड, सॉरी यहाँ पे चलता हूँ। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, दिस इज इट गाइस, ये देखो we are the professional developers and read more automatic. ये देखो कितनी ईजिली ये सब कुछ हो रहा है, ठीक है। एंड ये कैसे मैंने किया बोलने से गाइस, ये कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अगेन सी एस एस में अगर आपको लेके चलूँ, जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था, देखो हीरो टेक्स्ट का पैराग्राफ और सर्विस का पैराग्राफ एंड कॉन्टैक्ट अस फॉर्म में जो लेवल आने वाला है, ठीक है। एंड uh, एक और चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा, that is, हाँ ये वाला पार्ट देखिए, ये जो ग्रो योर बिजनेस था बहुत ज़्यादा सिंपल। मैंने हीरो के अंदर जो मेरा एच वन है उसका जो मेरा एंथ चाइल्ड है सेकेंड वाला, उसका जो एंथ चाइल्ड है it means कि ये जो सेकेंड वाला, इसको खाली मैंने गेट की, फॉन्ट वेट बोल्ड किया एंड कलर चेंज की, फॉन्ट वेट थोड़ा सा बोल्ड किया एंड कलर चेंज किया। एंड बाकी ये जो आपको इस तरीके से जो इफेक्ट दिख रहा है वो मैंने टेक्स्ट शैडो यूज़ किया। The moment अगर टेक्स्ट शैडो को मैं इस तरीके से you know comment कर देता हूँ, देखो गाइस आपको नॉर्मल दिख रहा है, अगेन टेक्स्ट शैडो इंक्लूड कर दूंगा, थोड़ा सा बोल्ड, थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखता है। सो इस तरीके से गाइस हमारा अबाउट, सॉरी हमारा हीरो पेज एंड then हमारा अबाउट अस का पेज कंप्लीट हो चुका है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अब क्या है। एंड हाँ एक और चीज़, अभी जो अबाउट अस का पेज है ना, इसको मैं क्या करता हूँ, देखो यहाँ से पूरा का पूरा इसको मैं करता हूँ डिलीट। यहाँ पे मैं चलता हूँ पार्सल्स फाइल पे, एक और न्यू फाइल क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा about dot handle bars S B S. यहाँ पे मैं चल के पेस्ट कर दूंगा। इंडेक्स पे मैं खाली क्या करूँगा, उसको खाली बस मैं कॉल करना चाहूँगा, that is double curly braces and then about, this is it. इतना ज़्यादा सिंपल एंड बूम गाइस, एक सेकेंड not here, यहाँ पे एंड सी सेम आउटपुट आ रहा है। सो ये है ना ऑसम गाइस, मतलब मुझे अपने इंडेक्स पेज को एकदम सिंपल रखना है। आप चाहो तो इस हीरो पेज के लिए भी गाइस अलग कर सकते हो, लेकिन मैंने सोचा छोड़ो किस लिए, इसको एज it is रखता हूँ, ये बस दिखाने के लिए कि अब इस तरीके से हम वर्क करने वाले हैं। ऑल राइट गाइस, अब मुझे क्या करना है, मुझे अब सर्विस वाला पेज क्रिएट करना है, ठीक है। सो ये जो अबाउट अस है इसको मैं गेट करता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ simply our services, control S से थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। अब मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से लिख देता हूँ सर्विस, परफेक्ट है, चलो ठीक है सर्विस। अब ये जो सर्विस है मुझे ये क्रिएट करना पड़ेगा। So partials new file service dot H B S, this is it. मैं यहाँ पे चलना है। आपको याद है मैंने कहा था गाइस ये जो मेरा पार्ट है यहाँ तक, ये जो रो वाला जो पार्ट है यहाँ तक मुझे सब कुछ सेम चाहिए रहेगा। सो कॉपी करता हूँ, सर्विस पे पेस्ट कर देता हूँ, अबाउट का ये जो पार्ट है हटा देता हूँ, सी एस एस को रहने देता हूँ, इसको रहने देता हूँ, चलो ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इस तरीके से इनको क्लोज करते जाता हूँ। Let's see कहाँ पे ये खत्म हो रहा है। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे खत्म हो चुका है, ठीक है। सो अब मैं कंट्रोल एस सेव करूँगा, परफेक्ट, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसको कहाँ पे क्लोज कर रहे हो। सो इस जगह पे मुझे चलना है and instead of about us I have to go with our services, ठीक है। एंड द बेस्ट पार्ट अभी आप देखो क्या होता है, क्योंकि सब कुछ ऑलरेडी सेट है। मैंने कहा था एक बार अगर आपने सेट कर दिया तो फिर कुछ नहीं करना है। कंट्रोल एस सेव। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ देखो कुछ नहीं है, बट the moment मैं रिफ्रेश करता हूँ and boom guys, now we have our our services वाला पेज। ये इतना ऑसम है, मतलब मजा आ रहा है मुझे, है कि नहीं। देखो इतना हो चुका है, चलो ठीक है। एंड ये हुवर हो रहा है, परफेक्ट, ये हुवर भी हो रहा है, ठीक है। अब सर्विसेज वाला जो पेज है, अगर इसको मुझे क्लिक करने पे you know services वाला अगर इस पर्टिकुलर पोर्शन को मुझे आई I mean mean, पहुंचना हो तो मैं कैसे करूंगा। देखो मुझे क्या करना है, यहाँ पे instead of about I have to go with service आईडी, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। इसको मैं करता हूँ कॉपी। मुझे जाना पड़ेगा नेबबर वाले पार्सल्स फाइल पे। यहाँ पे ये जो सर्विस वाला पार्ट है, यहाँ पे मुझे खाली वो आई मीन आईडी का पास कर देना है। ये जो आईडी मैंने लिखा है, मेरा जो मेन रूट फोल्डर है, आई I mean mean, मेरा जो मेन रूट डीव है उसका जो आईडी है, सर्विस पे क्लिक करने पे एच रेप पे आईडी को हम किससे गेट करते हैं, by using hashtag and then service ID. This is it. इतना आपको लिखना था। मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश क्लिक करता हूँ एंड then service पे क्लिक करता हूँ and this is it guys. Don't worry ये क्यों ऐसा हो रहा है गाइस, ये पे हम इस पे इतना फोकस नहीं करना है, लेकिन स्मूथ स्क्रोलिंग हो रहा है। एंड वो जो स्मूथ स्क्रोलिंग हो रहा है वो इसलिए हो रहा है सिर्फ एक लाइन के कोड के कारण ना, वो हो रहा है because of HTML को मैंने स्क्रोल बिहेवियर स्मूथ, बस ये एक जो प्रॉपर्टी है वो मैंने ऐड कर रखी थी, that is scroll behaviour smooth. And ये सब के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका है, बिलीव मी गाइस, ठीक है, इतना ज़्यादा सिंपल है, इसलिए मैं इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ सीएसएस पे। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया, मैं इसको एज इट इज़ रहने देता हूँ। अब उसी तरीके से गाइस मुझे ऑलरेडी मालूम है कि क्या करना है, सो मैं अबाउट पे चलता हूँ, अबाउट आईडी, ठीक है, पोर्टफोलियो तो फिलहाल है भी नहीं, वी हैव अ गैलरी, ठीक है, इस तरीके से रखता हूँ, गैलरी का तो कुछ है नहीं, दिस इज इट. बाकी सब about ID, service ID and then contact ID. अब मुझे इसकी कोई नीड नहीं है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, सर्विस पे मैं रहने देता हूँ। इसको मैं एक काम करता हूँ, होम पे चलता हूँ, अबाउट पे देखो गाइस, अबाउट कितनी परफेक्टली आ रहा है, सर्विस पे भी फिर भी ये क्यों आ रहा है यार ये सर्विस पे। एक काम करता हूँ गाइस, ये जो मेरा अबाउट पेज, इसको कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इसको मैं हार्ड रिफ्रेश करता हूँ, control shift and then R, ठीक है, एंड सर्विस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ फिर भी all right guys, I got it. ये पता क्यों हो रहा है, ये इसलिए हो रहा है बिकॉज इसके नीचे सर्विसेज का कोई डेटा है नहीं, एंड जो मैक्सिमम जो टॉप लेवल तक ये आ सकता था वो यही है। इसके नीचे अगर मैं कंटेंट ऐड कर दूंगा ये ऑटोमेटिक टॉप पे आ जाएगा। नाउ आई गॉट इट, ठीक है, मतलब <laughs> ये होता है कभी कभी ऐसे। चलो ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, अपना कंटेंट ऐड करना है। एंड आप देख सकते हो अगर मैंने एक क्रिएट कर लिया ना, copy paste copy paste copy paste copy paste copy paste <laughs> इतना ज़्यादा सिंपल है ये, ठीक है। सो अबाउट को मारो गोली, सर्विस पे चलते हैं, इसको हटाते हैं। देखो यहाँ पे आप बहुत एकदम अच्छे से ध्यान से देखो कि एक दो तीन ग्रिड सिस्टम होते हैं टोटल बारह, जिसमें से एक और एक तो मैंने काट के सिर्फ दस ही बना दिया। सो मुझे किसी भी तरीके से इन तीनों को फिट करना है, ठीक है। तो मैं कैसे कर सकता हूँ, एक रो में अगर आपको तीन डिप दिखाना हो या तीन कुछ भी दिखाना हो, सो कैसे डिवाइड करोगे आप? टोटल जितना भी हो उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने एक बार रो यूज़ कर लिया, इट मीन्स मेरे पास अगेन बैक टू बारह डिप आ चुके। सो बारह को अगर आपको परफेक्टली तीन में डिवाइड करना हो तो कितना, ऑसम, चार, फोर थ्री ज़ ट्वेल्व, सो फोर फोर फोर, चारों चार चार कॉलम दे दूंगा मैं सबको, ठीक है।
ऑलराइट, ये क्या हो गया, मैं यहाँ पे चलता हूँ क्लास, ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ M D, directly M D भी तो लिख नहीं सकता, कॉल एम डी फोर, ठीक है, सिंपल इतना लिख देता हूँ मैं, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ, देखो गाइस अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे चलना है डिव, बेसिकली इनको मैंने ऑलरेडी सी एस एस दे रखा है, सो क्लास में देता हूँ उसका बॉक्स, ठीक है, मैंने हर एक को एक बॉक्स माना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ अगेन एक और डिव, आवर सर्विसेज क्लास का नाम, एंड साथ ही साथ वी हैव आवर सेटिंग्स, मैंने एक क्लास का नाम दे रखा है कुछ इस तरीके से। Now here we have our div, ठीक है, क्लास में चलता हूँ, इसको एक आइकन्स करके, नॉट आइकन्स, आइकन करके मैं क्लास दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इमेज जो ये मेरा टैग है, ठीक है, I am जी को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। सोर्स जो होगा गाइस मेरे पास ऑलरेडी है, that is H double T P S colon forward slash forward slash, and I hope अब आपको ये देख के कुछ पता चल रहा होगा, दैट इज़ कि यहाँ पे भी हमने कुछ वैसे यूज़ किया है, MongoDB colon forward slash forward slash, same यहाँ पे भी वही है, ठीक है। गाइस एक फ्री साइट है जहाँ से आप ऐसे ऑसम को अगेन आपको ये एक और ऑसम इन्फॉर्मेशन पता चलने वाला है, that is imgur dot com. यहाँ पे गाइस आपको बहुत कुछ पता चलने वाला है, एंड um, अब मुझे लग रहा है मेरे को शायद इसको भी कॉपी कर लेना चाहिए। सो गाइस मैंने जैसे तैसे इसको लिख तो लिया है and I think already refresh हो गया, चलो कोई नहीं, लेकिन आप देख सकते हो guys the image you are requesting does not exist. क्यों भाई? सिक्स एन के, एक बार मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ। All right guys, I think वो शायद वो होगा फिर, क्योंकि मैंने जब मैंने तो खाली डायरेक्टली लिंक से कॉपी पेस्ट किया था, लेकिन अब ऑल राइट परफेक्ट। देखो यहाँ पे एक बार सी, अगर आपके माइंड में आ रहा था होगा यार ये कैसे क्या होगा, ऑब्वियसली गाइस ये हम बहुत इजीली कर सकते हैं। आई मीन इसके अंदर ये जो आपको आइकन दिख रहा है व्हाइट कलर का, उसको लेना, एंड देन ये जो आपको तिरछा आपको मतलब ये अंडे हल्का फुल्का अंडा वाला जो शेप का जो बॉर्डर रेडियस जो एक प्रॉपर्टी है, जो बैकग्राउंड आपको मिल रहा है गाइस, हमारे पास बॉर्डर रेडियस भी हम यूज़ कर सकते हैं। एडवांस तरीके से मैंने ऑलरेडी बताया है, उसके थ्रू भी आप इसको बहुत ईजिली अचीव कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी वो इमेजेस है तो क्यों ना हम डायरेक्टली उसी को यूज़ करें। एंड ये देखो ये है ना ऑसम, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी सी एस एस दे रखा है वहाँ पे। एंड कभी भी ये अल्टरनेट वाला जो टैग है गाइस उसको खाली मत रखो, क्योंकि कल के दिन अगर कुछ सर्वर डाउन हो गया तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं इस तरीके से लिखता हूँ एच फोर टैग यूज़ करने वाला हूँ। सो गाइस यहाँ पे मैं चल के लिख देता हूँ सेटिंग्स, मैं यहाँ पे चलता हूँ प्लेटफॉर्म, एंड आई थिंक ये तो मैं बहुत ईजिली इसको कॉपी कर सकता हूँ। Not platform, sorry I think मैंने प्लेटफॉर्म बोला तो बेसिकली पैराग्राफ, ठीक है। दी मोमेंट मैं इतना करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, सो गाइस एक सेकेंड, ये क्या हो गया यार, ये कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड आई जस्ट रियलाइज कि गाइस ये वाला जो डिव है ना आइकन, ठीक है, मुझे इसको बेसिकली यहाँ पे क्लोज करना है। एक सेकेंड, ये क्लोज नहीं हुआ। मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, एंड इस तरीके से डिप को क्लोज कर देता हूँ। नाउ अब आप देखोगे एंड बूम गाइस, देखो कितना ऑसम है ये, है कि नहीं? ये देखो है कि नहीं इतना ऑसम, एंड ये परफेक्टली हंड्रेड परसेंट है। चलो ठीक है, अभी मुझे क्या करना है, एंड आई थिंक कुछ तो कहीं नहीं गाइस, एकदम परफेक्ट है, सब कुछ सही है। अभी बस मुझे ये जो एम डी फोर जो था ना, इसको मुझे कॉपी करना है एंड इसको मुझे कितनी बार पेस्ट करना है, गॉड नोस मैंने कितनी बार पेस्ट कर दी इसको। ऑल राइट, एक एक्स्ट्रा हो गया। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको हटाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। So this is it guys, ये देखिए ये है ना ऑसम। एंड ये जो इफेक्ट आपको दिख रहा है इस तरीके से गाइस, I mean बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा। एंड वो इसलिए हो रहा है क्योंकि अगर मैं आपको लेके चलता हूँ, देखो हम अगर उसको होवर करेंगे तो बॉक्स शैडो ऐड कर रहा हूँ, कर्सर पॉइंटर, it means कि देखो अभी नॉर्मल है ना ऐसे आई, ये देखो यहाँ पे ये कर्सर ध्यान से देखो मेरा कैसा है, लेकिन यहाँ पे जाऊँगा तो वो फिंगर दिखाई दे रहा है। एंड बैकग्राउंड इमेज में मैंने बस लीनियर ग्रेडियंट यूज़ किया, दो कलर को सिंपल, हर एक पे अलग अलग कलर है, ये सेटिंग का अलग कलर, ये स्पीड का अलग कलर, इसका अलग कलर, उसका अलग कलर, that's why वो आपको अलग अलग कलर यहाँ पे इस तरीके से दिखाई दे रहा है। सो गाइस मैं क्या करता हूँ, आपको पता तो चल ही गया ये किस तरीके से हो रहा है। कंट्रोल एस सेव, सो इसको मैं एज it is ही छोड़ देता हूँ, ठीक है। बाकी तो सेम वही है, खाली इमेज चेंज करना है एंड वो ग्रेडियंट कलर चेंज करना है, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है। फिर भी गाइस एक काम करता हूँ, मैं कॉपी ही कर लेता हूँ इसको जल्दी से। ऑलराइट गाइस, तो अब आप देख सकते हो कि मेरे जितने भी इमेजेस थे सब मैंने चेंज कर दिया है। एंड बूम गाइस, ये देखिए <laughs> मतलब कितनी ईजिली हमारा गाइस ये हमारा होम पेज, अबाउट अस का page and then our services वाला पेज कंप्लीट हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, सिंपली गूगल मैप इंक्लूड करना है। And believe me I think ये तो दुनिया का सबसे ईजी वाला काम है। That is आपको सिंपली जाना पड़ेगा गूगल मैप्स पे, ठीक है। गूगल मैप्स को करो ओपन एंड ये बहुत ईजिली आपको जहाँ भी सर्च करना हो, लेट्स गो विथ पोखरा, जहाँ मैं रहता हूँ you know Nepal में, इस तरीके से पोखरा बहुत ही ऑसम साइट, I mean कभी अगर आप नेपाल विजिट करते हो तो यहाँ पे ज़रूर जाना। एंड यहाँ पे देखो आप शेयर देख सकते हो, ये देखो embed up map, copy H T M L, this is it. इसको मैं हटाता हूँ, इंडेक्स पे मैं चलता हूँ, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ गाइस, मुझे सिंपली उसको एम्बेड करना है, ठीक है। सो मैं जल्दी से यहाँ चलता हूँ, पार्शियल्स पे चलता हूँ, मे भी हो सकता है मुझे वो कहीं और जगह भी यूज़ हो, राइट। सो मैं यहाँ पे चल के इस तरीके से लिख देता हूँ गाइस मैप्स। सिंपली मैं क्या लिख रहा हूँ, maps dot H B S. Simply मैंने maps dot H B S लिख दी। यहाँ पे मैं इस तरीके से एक सेक्शन यूज़ कर लेता हूँ एंड इस तरीके से मैं पेस्ट कर देता हूँ। This is it. The moment मैं ये करता हूँ, अब मुझे क्या करना है, इस मैप्स को यहाँ पे कॉल करना है। मैं आवर सर्विसेज को छोड़ता हूँ, maps start and then ends लिख देता हूँ एंड यहाँ पे भी मैं सिंपली इस तरीके से लिख देता हूँ मैप्स, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस देखो, लेकिन ये कंप्लीट नहीं दिखता है, ये कंप्लीट नहीं दिखता है। उसको क्या करना पड़ेगा, मैप्स पे चलना पड़ेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है, that is your width, basically एक एट्रीब्यूट है ये। इंस्टेड ऑफ सिक्स हंड्रेड ना, आप क्या करो, इसको कर दो hundred percent. This is it. The moment आप ये करते हो so three two one and boom guys, ये देखो आपको कंप्लीट है। यहाँ पे आपको आप जितना चाहो तो इस उतना इसको जूम कर सकते हो। डेविस पॉल बहुत ऑसम है, ठीक है। इस तरीके से गाइस आप देख सकते हो मैंने इसको ऐड कर दिया है, सब कुछ मेरा ऐड हो चुका है। आप चाहे तो और जूम कर सकते हो, आपको मज़ा आ जाएगा। ये देखो अब ये ज़्यादा ऑसम दिखाई दे रहा है कि नहीं। चलो इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है गाइस, मुझे अब ये कॉन्टैक्ट अस का ये जो पेज है इसको ऐड करना है। एंड बिलीव मी ये सुपर डुपर ईजी। उसके लिए बस आपको क्या करना है, अगेन बूटस्ट्रैप फोर पे चलना है। Here we have our forms, यहाँ पे सिंपली फॉर्म्स है। ये जो पार्ट है, ठीक है, ईमेल एंड then password, इसको करो कॉपी, इसको मैं हटाता हूँ। अगेन मुझे चलना पड़ेगा मेरे पार्सियल्स पे, यहाँ पे मैं चलता हूँ और new file contact dot H B S, यहाँ पे मैं चल के कर देता हूँ पेस्ट। सिर्फ इतना मैं लिखता हूँ फिलहाल, अभी कुछ नहीं करूँगा एक्स्ट्रा, ठीक है। इतना मैं लिखता हूँ। यहाँ पे मैं चल के अगेन इसको मैं करता हूँ कॉपी, कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से कॉन्टैक्ट, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। ये जो मैप्स के बदले था contact us, contact us start and then ends, perfect, इतना मेरा काम हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे चल के रिफ्रेश करूँगा तो आपको नॉर्मल दिखाई देगा कुछ वो इस तरीके से। देखो email address and then password, ठीक है, सुपर डुपर ईजी। अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, मेरे पास ऑलरेडी इसका भी कोड है, सो मैं चलता हूँ यहाँ पे, मैं चलता हूँ कॉन्टैक्ट अस, कॉपी करता हूँ, अभी इसको रहने देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, मेरा जो कॉन्टैक्ट अस है वहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। एक बार आपको मैं ज़रूर दिखाना चाहूँगा कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। देखो ये सेम हो, ये जो मैं करता आ रहा हूँ, इसको एक आईडी दे दी, कॉन्टैक्ट आईडी, रो कॉन्टैक्ट अस, ये जो मैंने आपको बताया था जो तब से चलता आ रहा है। जो इंपॉर्टेंट है मैं अब भी आपको बताता हूँ, इसको फिलहाल हटा रहा हूँ मैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं रखता हूँ, आई I mean mean, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं वो फिलहाल यहाँ पे simple div label input. And ये क्यों मैंने लिखा, क्योंकि इन्होंने वही बोला डिव लेबल इनपुट, यही मैंने कॉपी पेस्ट किया, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है यहाँ पे। जो मैंने यहाँ पे लिखा वही मैंने किया। एंड बिलीव मी गाइस, मैंने बूटस्ट्रैप HTML CSS के ऊपर लाखों वीडियो बना चुके हैं, बहुत सारे वीडियोस बना चुके हैं। एंड I think अगर अभी भी आप अगर ये website देख के अगर आपको ये लग रहा हो कि ये मैंने किस तरीके से डिजाइन किया है, बिलीव मी गाइस आपको अगेन फ्रंट एंड आपको अपना देखना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बेसिक, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बिलीव मी, ठीक है। एंड ये जो फॉन्ट आपको जो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, I think मैंने आपको अभी तक फॉन्ट के बारे में बताया नहीं होगा। That is your guys Poirate one and it's super duper easy कि अगर आपको इस तरीके से फॉन्ट ऐड करना हो तो गूगल फॉन्ट्स पे आपको जाना है। सिंपली गूगल फॉन्ट्स पे अगर आप जाते हो तो I think ये पॉयरेट करके होगा, पी ओ I R, ये देखो पॉयरेट वन कॉपी करना है, इसको आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे इंपोर्ट पे जाके जो कोड होगा उसको यहाँ पे मैंने पेस्ट की हुई है। एंड ये जो फॉन्ट फैमिली है उसको मैंने यहाँ पे पेस्ट किया रखी। इत, इतना ज़्यादा सिंपल है, ठीक है, इतना ज़्यादा सिंपल है ये, बिलीव मी। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो चुका है। अभी अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ सो गाइस अब आप देख सकते हो कि मेरा कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म बन के रेडी है, ठीक है। लेकिन फिर भी अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, देखो ये मैंने क्या रखा है, मेरा ईमेल और not email, मेरा नेम, ईमेल एड्रेस, I think ये ईमेल एड्रेस वैसे नहीं लिखना चाहिए, चलो ठीक है, phone and then message. Again आप देख सकते हो डेट नहीं है क्योंकि डेटाबेस पे मुझे डेट करके भी एक एक्स्ट्रा वैल्यू मिल रही है, यहाँ पे एक फील्ड मिल रहा है, ठीक है। सो, अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, जब भी आप फॉर्म को कॉपी करोगे ऑफिशियल साइट से या कहीं से भी, वो कुछ आपको इस तरीके से दिखने वाला है, जहाँ पे जो लास्ट वाला जो बटन होता है ना, वो उसमें जो टाइप होता है वो सबमिट होना ही चाहिए, type should be submit, simple, ठीक है। अभी देखो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा कुछ नहीं होगा गाइस, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो नेम, ईमेल, फ़ोन, मैसेज सब कुछ है, लेकिन सब एम्प्टी है, ना इसमें वैलिडेशन है ना इसमें कुछ है, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। इसलिए मैंने बताया क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सिंपल था। अब एक्चुअल जो मेन इस वीडियो का मुद्दा है वो अब वहाँ पे आने वाले। देखो अभी मुझे क्या करना है कि यूज़र जो भी इस पर फिल करेगा, ठीक है, उसके डेटा को मुझे गेट करना है एंड अपने डेटाबेस पे उसको स्टोर करवाना है। लेकिन उसके लिए मैं node and MongoDB use करूंगा, लेकिन उससे पहले भी मुझे वैलिडेशन चेक करना पड़ेगा, ठीक है। एंड उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा गाइस, हर एक बार मुझे यहाँ पे ये जो नेम है, I mean ये मेरा जो एक इनपुट फील्ड है, ये जो मेरा दूसरा इनपुट फील्ड है, ये हर एक इनपुट फील्ड में मुझे एक एट्रीब्यूट जो मैंडेटरी है, जो होना ही चाहिए, and that is your name attribute है। देखो नेम के लिए मैंने नेम यूज़ किया है, एक सेकेंड, कंट्रोल एस सेव। आप देख सकते हो ईमेल के लिए मैंने ईमेल यूज़ किया हुआ है, आप देख सकते हो फ़ोन के लिए मैंने फ़ोन नेम यूज़ किया हुआ है, एंड then ये जो मेरा मैसेज है उसके लिए मैंने मैसेज यूज़ किया है। सो अगर मैं कल के दिन simply name, email, phone and then इस मैसेज को मैं कॉल करता हूँ गाइस, मुझे यूजर ने क्या डेटा फिल किया उसको मैं बहुत इजीली गेट कर सकता हूँ, ठीक है। एंड मुझे अब ये चाहिए कि कल के दिन अगर यूजर ने सबमिट बटन पे क्लिक किया तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको एक पेज पे रिडायरेक्ट करना चाहूँगा, दैट इज़ माई कॉन्टैक्ट वाला पेज। सो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हमारे पास एक एट्रीब्यूट है जिसका नाम है action forward slash contact, control S save, ठीक है। एंड किस मेथड के जरिए मैं पास करना चाहूँगा, and that is your method होगा आपका पोस्ट, क्योंकि now we need to create, हमें कुछ क्रिएट करना है, दैट्स वाई मैं अब पोस्ट मेथड यूज़ करूंगा। गेट तब हम यूज़ करते हैं जब हमें कुछ गेट करना होता है डेटा को। एंड मैं अगर आपको बताऊं, अगर मैं लेके चलूँ गाइस आपको इस जगह पे वीडियोस पे, ठीक है, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो मैंने build a complete RESTful API जो वीडियो बनाया था गाइस, ये एक घंटे का वीडियो, इसको आप जरूर देखो, आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैंने इस वीडियो में जो कुछ भी बताया मैंने ऑलरेडी पहले ये सब कुछ समझा चुका है, बस वो सबको मिला के एक website कैसे बनता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि सबसे ज़्यादा मेन है, ठीक है। पोस्ट मेथड हमने ये देखो यहाँ पे भी आपको पता चल जाएगा, handling post request, create your own RESTful API, इसमें भी आपको पता चल जाएगा ये जो मैंने पोस्ट लिखा है सिंपल। लेकिन अभी आपको क्लियर हो ही चुका होगा कि मैंने क्यों पोस्ट लिखा, क्योंकि अब मुझे डेटा गेट करना है, डेटा गेट करके कॉन्टैक्ट अस पेज पे मुझे एक कोड लिखना है जिससे मेरा डेटा डेटाबेस पे स्टोर हो जाए, simple. So guys control S save करता हूँ, मेरा कॉन्टैक्ट अस का काम हो चुका है। अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, You know मुझे इस डेटा को वैलिडेट करने के लिए कि यूज़र कुछ रॉन्ग डेटा तो एंटर नहीं कर रहा है, we need a validation and हमें यूज़र स्कीमा, अब हमें स्कीमा डिफाइन करना पड़ता है यहाँ पे मंगूस में। अब हमें क्या करना है, स्कीमा डिफाइन करना पड़ता है ताकि मुझे पता चले कि इस कॉन्टैक्ट अस फॉर्म में क्या क्या डेटा है एंड हम क्या क्या डेटा एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, यूज़र से। जैसे ये ID, name, email, phone, message, ये सब भी एक स्कीमा है। मैं क्या करता हूँ, <laughs> डायरेक्ट इसी को ही कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, इसी को ही मैंने कॉपी कर ली एंड मैं अब यहाँ पे चलता हूँ। मेरा काम बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा, that is style को भी मारो गोली। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। अब भी गाइस मुझे क्या करना है, मुझे इस पर चलना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा मॉडल्स वाला जो फोल्डर है, न्यू फाइल, यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ गाइस डायनामिक, डायनामिक नहीं, मैं लिख देता हूँ यूज़र, यूज़र मैसेज, कुछ भी लिख सकते हो आप एज यूज़र मैसेज, ठीक है, डॉट एच बी एस, कुछ भी नाम दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मुझे मंगूस लगेगा सबसे पहले एंड I think मैंने कुछ गलती कर दी, that is dot H B S मुझे यहाँ पे नहीं देना है, मुझे डॉट एच बी एस तो वहाँ, मुझे यहाँ पे सिंपली डॉट जे एस ही देना पड़ेगा, ठीक है, dot J S perfect. And इसको फिलहाल अब मैं हटा देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, because guys अब मुझे स्कीमा डिफाइन करना है। It means कि स्कीमा मतलब क्या होता है कि अपना जो ये स्ट्रक्चर है उसको डिफाइन करना, आपका ये जो स्ट्रक्चर है उसको सिंपली हमें डिफाइन करना है कि ये नेम, ईमेल, फ़ोन, मैसेज ये क्या है, इस तरीके से। देखो अभी आपको पता चल जाएगा। एंड ऑलरेडी वीडियो तो बना ही चुका हूँ, तो आप उनको भी चेकआउट कर सकते हो। कॉन्स्ट, ठीक है, यहाँ पे मुझे चाहिए mongoose, so equal to require mongoose. So मैं यहाँ पे चलता हूँ मंगूस, मंगूस। चलो एक सेकेंड, मुझे ये ऑटोमेटिक सजेशन आ जाना चाहिए था। ऑल राइट गाइस, चलो कोई बात नहीं, अभी एज it is ही रखता हूँ मैं मंगूस। चलो मेरा इतना काम हो चुका है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है guys, I need a validator, मुझे अब वैलिडेशन भी ऐड करना है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ वैलिडेटर, वैलिडेटर, चलो ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ। ये देखो वैलिडेटर एंड पे बहुत ऑसम है, फोर मिलियन वीकली डाउनलोड्स बोले तो ये नेक्स्ट लेवल जा रहा है ये। <laughs> इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ control C control C C L S validator, मैंने पैकेज जो इसको मैंने इंस्टॉल कर ली। Now it's super duper easy, हम बहुत ईजिली इसको रन कर सकते हैं, ठीक है, I mean use कर सकते हैं। देखो कभी भी आपको कोई भी पैकेज अगर यूज़ करना हो तो पहले आप उसको थोड़ा रीड करिए कि हम कैसे कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। देखो this library validates and sanitizes strings only, strings के लिए काम आता है। देखो validator dot is email and आपका काम हो गया। I mean user जो भी ईमेल यहाँ पे लिखने वाला है उसको मुझे गेट करना है and validator dot is email ये जो मेथड इसके अंदर मुझे वो वैल्यू पास कर देना है एंड ये सारा काम अपने आप कर लेगा। इसमें बहुत कुछ है, सिर्फ ईमेल नहीं, आप देख सकते हो क्या इक्वल है, यानी is after, is alphabet, is alpha numeric, ये वो ऐसा वैसा सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला, डेट, डेसिमल, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो मुझे उसको भी रिक्वायर करना पड़ेगा। So validator equal to require, मैं यहाँ पे चलता हूँ रिक्वायर एंड I think ऐसा अब मुझे ऑप्शन आ जाना चाहिए, परफेक्ट ऑप्शन आ गया। चलो ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से कॉन्स्ट यूज़र में लिखता हूँ स्कीमा, because अब मुझे स्कीमा डिफाइन करना पड़ेगा। It means कि अब मैं अपना स्ट्रक्चर को डिफाइन कर रहा हूँ, राइट। सो mongoose dot, देखो it's super duper is easy, schema parenthesis आपको देना है and then curly braces, simple, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है गाइस, मेरा जो आ, ये जो डेटाबेस होगा उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, मतलब हम कौन कौन से डेटा को एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो सिंपली मैंने इसको कॉपी की पेस्ट, ठीक है, इसको हटाता हूँ, इसको हटाता हूँ, सिंपली इतना मेरा काम हो चुका है। अभी मुझे सबसे पहले मैं बोल रहा हूँ कि मेरे ये जो स्कीमा है, मेरा ये जो डेटाबेस होगा उसमें मेरा जो पहला डेटा होगा वो होगा नेम, ठीक है। उसका जो टाइप होगा वो होगा मेरा, एक सेकेंड, उसका जो टाइप होगा वो होगा मेरा स्ट्रिंग, इस तरीके से, ठीक है, परफेक्ट। मुझे वो जो डेटा मैं नहीं चाहता कोई उसको एम्प्टी छोड़े, सो मैं चाहूँगा रिक्वायर्ड, इस तरीके से मैं लिख देता हूँ रिक्वायर्ड। एंड गाइस अगर आप सोच रहे हो मैंने ये क्या लिख दिया, सो गाइस अगेन आपको वीडियो देखना पड़ेगा। बेसिकली मैं बोल रहा हूँ कि मेरा ये जो नेम नाम का जो फील्ड होगा उसका टाइप होगा स्ट्रिंग, मैं नंबर एक्सपेक्ट नहीं करूँगा, एक्सेप्ट नहीं करूँगा। एंड then उसका जो रिक्वायर it means वो डेटा होना ही चाहिए। एंड आप ऑलरेडी देख सकते हो all schema types, all right we have a required, actually sorry ये रिक्वायर्ड होगा, ट्रू मतलब डेटा होना ही चाहिए, सेलेक्ट है। अगर मैं थोड़ा और नीचे चलता हूँ तो आप देख सकते हो गाइस कुछ इतना है, ठीक है। आप देख सकते हो मैं स्ट्रिंग अगर यूज़ कर रहा हूँ, it means अगर मेरा डेटा टाइप स्ट्रिंग है तो मैं lower case upper case string match, ये जो मीन लेंथ इसको भी मैं यूज़ कर लेता हूँ, कॉमा। मैं चाहूँगा कम से कम यूज़र का नाम एटलीस्ट तीन लेटर का तो भी हो, लेट से राम साम, मैं नहीं चाहता कोई एक लेटर लिख के छोड़ दे। सो this is it, एक कॉमा दूंगा। बेसिकली मुझे एज एन ऑब्जेक्ट पास करना रहता है, ठीक है। एक काम करता हूँ गाइस, इसको मैं हटा ही देता हूँ यार, मैं इतना भी बुद्धू नहीं कि मुझे ना पता चले क्या हो रहा है यहाँ पे, है कि नहीं। इसको हटा देता हूँ, चलो ठीक है। मुझे क्या करना है, ईमेल। अब ईमेल किस टाइप का होगा गाइस, सो ईमेल अगेन ये भी आपका एक स्ट्रिंग होने वाला है। एंड यहाँ पे जो रेड एरर आ रहा है because मैंने कॉलन नहीं दिया था। This is your key, this is your value, ठीक है। मुझे अब ये जो मेरा वैलिडेटर, इसको मुझे यूज़ करना है। देखो मैं कैसे कर सकता हूँ। So we need to call a validate property, simply validate. ये जो हमें mongoose प्रोवाइड कर रहा है उस पर अब यूज़र यहाँ पे you know ये जो मेरा पार्ट है यहाँ पे कुछ भी लिखेगा ईमेल के टाइम पे, उसको मैं गेट करूँगा एंड इस तरीके से मुझे वो वैल्यू मिल रही है। सिंपल, मैं बहुत ईजीली उस वैल्यू को गेट कर सकता हूँ। सिंपल यहाँ पे मैं चलता हूँ कर्ली ब्रेसेस, if अगर ये जो वैलिडेटर है डॉट is email, यहाँ पे आप खुद देख सकते हो इन्होंने खुद ऐसा बताया हुआ है। अगर मैं टॉप पे चलता हूँ वैलिडेटर डॉट is email, ये जो है is email, अब यहाँ पे जो है वो तो ये वाली है, मतलब यूजर ने क्या डेटा लिखा मुझे यहाँ पे मिल रहा है, इस तरीके से मुझे पास कर देना। अगर हमारा ये जो ईमेल है अगर ये not valid, if it is not valid, then guys मैं क्या करूँगा, थ्रो न्यू एरर। मैं बोल रहा हूँ भाई थ्रो न्यू एरर, एक एरर थ्रो कर दो एंड ये should be capital, so इस तरीके से मैं लिख देता हूँ थ्रो न्यू एरर एंड उस एरर का नाम आप कुछ भी लिख सकते हो। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ simply invalid email ID, this is it. मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलने वाला कि क्या है क्या नहीं है, invalid email ID, that's it, ठीक है। इसको कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट। यहाँ पे अगेन मुझे कॉमा देना पड़ेगा, नीचे मैं चलता हूँ एंड जो मेरा तीसरा प्रॉपर्टी है that is my phone number. So इस तरीके से मैं फ़ोन लिखता हूँ, उसका जो इंटीजर होगा that must be a number. Required minimum length नहीं है, उसका जो वैलिडेशन करना हो कि कम से कम दस चाहिए, राइट। तो मंगूस क्या बोलता है, अगर नंबर आप यूज़ कर रहे हो सो आपको यूज़ करना पड़ेगा मीन, कम से कम मीन मैं चलता हूँ एंड then दस, चलो कम से कम इतना, ठीक है। उसके नीचे मैं चलता हूँ and then we have last our message, again मुझे यहाँ पे कॉलन देना पड़ेगा। सो सेम है तो यही होने वाला है, इसको मैं कर लेता हूँ copy and then paste, this is it. हमने अपना स्कीमा सेट कर लिया है। अभी मुझे क्या करना है गाइस, मुझे एक collection, we need to create a collection. Simply इस तरीके से कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। देखो डेटाबेस क्रिएट हो चुका था, मैंने अपना जो डेटाबेस का जो स्ट्रक्चर है उसको डिफाइन कर दिया यूजर स्कीमा। अब मुझे कलेक्शन क्रिएट करना है and it's super duper easy and इसमें एक ट्रिक है, कॉन्स्ट, यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ इस तरीके से U capital U S C I user equal to, इतना याद रखो ये आपको कैपिटल में लिखना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको चल के लिखना पड़ेगा मंगूस डॉट, ऑलरेडी एक मेथड है दैट इज योर मॉडल, ठीक है, सिंपल। एंड इसके अंदर दो पैरामीटर आपको पास करना रहता है। सबसे पहले तो आपको आपका जो कलेक्शन है, आपको जो कलेक्शन चाहिए उसका क्या नाम होगा वो आपको यहाँ पे लिखना है and it should be a capital, हाँ कैपिटल लिखना है एंड हमेशा सिंगुलर फॉर्म पे ही होना चाहिए, लाइक यूजर। अगर आप चाहते हो कि मुझे यूजर्स चाहिए आपको लिखना पड़ेगा user, behind the scene automatic वो आपका यूजर हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर को डिफाइन करना है यूजिंग स्कीमा, वो ऑलरेडी हमने कर दी तो मैं इस तरीके से पास कर देता हूँ, दिस इज इट. अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो मेरा यूजर है इसको मुझे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। So module dot exports equal to user, this is it. अब इस यूजर की मदद से गाइस यूजर ने यहाँ पे जो भी डेटा फिल किया हुआ है, कहाँ गया, यहाँ पे यूजर ने जो भी डेटा फिल किया उसको मैं गेट करूंगा एंड मैं सिंपली डॉट सेव मेथड को कॉल करूंगा, मेरा काम हो जाएगा। अब गाइस बहुत ही कम रह गया है, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मुझे जाना पड़ेगा ऐप डॉट जे एस, हटाता हूँ टॉप पे। सबसे पहले तो क्या करता हूँ, ठीक इसके नीचे, हाँ इसके आ, ये जो रिक्वायर के नीचे मैं चलता हूँ, अगेन कॉन्स्ट, मुझे वो यूज़र चाहिए, so user equal to guys I need to go with require method, I mean require function and मुझे यहाँ पे देखो dot forward slash models forward slash user message, this is it. एकदम बॉटम पे चलता हूँ, ये देखो ये जो पार्ट है इसको मैं हटा रहा हूँ, ये क्या है ऐप डॉट गेट ना, मुझे क्या चाहिए अब यूज़र जब भी कॉन्टेक्ट, एक सेकेंड अब इसको भी मैं हटा देता हूँ गाइस, इसकी भी मुझे कोई नीड नहीं है, फालतू में कंफ्यूजन नहीं रखना है। पार्सल्स में ये देखो यूज़र जब भी कॉन्टैक्ट अस, यूज़र जब भी सबमिट बटन पे क्लिक करेगा हमारा कंट्रोल जाएगा कॉन्टैक्ट अस वाले रूट पे यूजिंग अ पोस्ट मेथड, ठीक है। देखो ऐप डॉट पोस्ट कंट्रोल जाएगा किस पे, कॉन्टैक्ट पे, दिस इज इट. इतना ही और कुछ नहीं करना था गाइस, आपको बस इतना ही करना था। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मुझे कॉल बैक you know mention करना होगा। सो इस तरीके से दिस इज इट, मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी मुझे यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट पास करना है, that is request and response. Simple pass कर देता हूँ, दिस इज इट. अभी मुझे क्या करना है कि यूजर ने जो भी डेटा वहाँ पे लिखा है उसको मुझे गेट करना है, ठीक है। उससे पहले गाइस मैं एक आ, इसको एसिंक फंक्शन क्रिएट करना चाहूँगा, एसिंक्रोनस। एंड अगर आपको एरर हैंडलिंग करना हो एसिंक्रोनस में, so we need to go with try and then catch method, ठीक है। मैं चाहूँगा कि response डॉट स्टेटस 500, क्योंकि सर्वर एरर होगा वहाँ पे जो भी होगा। एंड यहाँ पे मैं जाके सेंड कर दूंगा सिंपली जो भी एरर हो सो हो, control S save, this is it. All right guys, अब देखो यूज़र ने यहाँ पे क्या लिखा वो मुझे कैसे पता चलेगा। मतलब यूज़र अगर सबमिट पे क्लिक करेगा ऑब्वियसली वो इस रूट पे आने वाला है यूजिंग पोस्ट मेथड जो मैंने सेट कर दी। अब देखो मैं क्या करता हूँ, मैं डायरेक्टली चलता हूँ response डॉट सेंड, ठीक है। एक बहुत ही ऑसम ट्रिक है एंड that is अगर आप पोस्टमैन यूज़ करते हो, अगेन मैंने पोस्टमैन के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाया गया, इसमें मैंने पूरा पोस्टमैन के थ्रू ये देखो देखा थोड़ी देर के लिए जो झलक आया था उसमें क्या होता है ना कि अगर हम कुछ लिखते हैं, एक सेकंड पोस्टमैन तो है ना मेरे पास <laughs> ठीक है। सो मैं पोस्टमैन को ओपन कर लेता हूँ गाइस जल्दी से। एंड मैं बताना चाहूँगा कि हमारे पास एक ट्रिक है दैट इज़ की रिक्वेस्ट डॉट बॉडी। अगर मैं रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को कॉल करता हूँ तो यूज़र ने क्या लिखा, I mean request dot body से क्या होगा ना, मैंने जो स्कीमा सेट किया हुआ है तो इस स्कीमा में क्या क्या डेटा यूजर ने सेट किया, आई I mean mean, लिखा फिल किया, वो डेटा मुझे मिलने वाला है, ठीक है। मैं इसको चलता हूँ एक सेकेंड, ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो ओलंपिक वाला जो मैंने क्रिएट की थी याद है, पोस्ट रिक्वेस्ट, ये देखो इसके अंदर अगर मैं बॉडी पे जाता हूँ तो आप देख सकते हो इस बॉडी पे अगर मैं ये जो इस तरीके से कुछ अगर लिखता हूँ मैं तो उसको मैं बहुत इजीली गेट कर सकता था by using a request dot body and ये बहुत इजीली हो जाता था। एंड ये जेसन फॉर्मेट हम सेलेक्ट करते थे वहाँ पे सिंपली, है कि नहीं। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, अब देखो यहाँ पे मैं गया ऐप डॉट जेस पे, अगर मैं रिक्वेस्ट डॉट बॉडी लिख के कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, ठीक है। एंड uh, एक काम करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, सॉरी इस जगह पे, एंड अगर आप देखो गाइस मैं डेटा फिल कर लेता हूँ पहले तो। सो गाइस अब आप देख सकते हो कि मैंने नेम, अपना मोबाइल नंबर एंड ईमेल में मैं लिख देता हूँ test at the rate Thapa dot com. Message में मैं लिख देता हूँ गाइस, फिलहाल रॉन्ग लिख देता हूँ या एम्प्टी ही छोड़ देता हूँ। सो गाइस अब आप देख सकते हो कि मुझे यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है। एंड एक और काम कर सकते हैं गाइस, हम अपने डेटाबेस पे चलते मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। एंड द मोमेंट अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, सो मैंने यहाँ पे क्या नाम रखा अपना डेटाबेस का, आपको एक बार वो दिखाना चाहूँगा मैं। एंड दैट इज़ अगर मैं चलता हूँ अपना con dot J S, here we have Thapa dynamic, है कि नहीं। ऑलराइट, खतरा ही नाम रखा है। <laughs> So Thapa dynamic, T H A P A T H A, alright guys, Thapa dynamic करके कोई ऐसा डेटाबेस अभी तक क्रिएट नहीं हुआ है, ठीक है। एंड डेटाबेस तभी क्रिएट होता है you know Mongo में जब एटलीस्ट उसके अंदर एक फील्ड हो, उसके अंदर एटलीस्ट कलेक्शन हो, उस कलेक्शन के अंदर एटलीस्ट एक डॉक्यूमेंट हो, सिंपल। फिलहाल कुछ भी नहीं है, इंस्पेक्ट पे मैं चलता हूँ All right, the best part है कि एरर भी कुछ नहीं है, ठीक है। एंड मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों हो रहा है। एंड साथ ही साथ एक और बात भी आपको ये बताना चाहूँगा कि गाइस ये जो डेटा हमें नहीं मिल रहा उसका रीज़न ये है, अभी थोड़ी देर पहले आपको याद है मैंने बताया था जब भी हम पोस्टमैन यूज़ करते हैं सो हम क्या सेलेक्ट करते हैं, रॉ, एंड then उसका एक फॉर्मेट है जो कि हम सेलेक्ट करते हैं जेसन। लेकिन अब हमारे इस केस में क्या हो रहा है ना, जो डेटा मुझे मिल रहा है, मैंने डेटा फिल की यहाँ पे, ठीक है, एंड जो डेटा मैं गेट कर रहा हूँ तो हमारा ये जो एक्सप्रेस एप्लीकेशन उसको नहीं आइडिया कि वो जो डेटा आ रहा है वो किस फॉर्मेट में आ रहा है, ठीक है। सो वो हमें बताना पड़ेगा। सो उसके लिए गाइस हमें एक कोड लिखना है and that is super duper easy, you know. मैं काम करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, स्टैटिक पाथ जो है <laughs> मतलब ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखो अब मुझे बोलना क्या है, ऐप डॉट यूज मेथड। अब मुझे क्या करना है, यू आर एल एनकोडेड, ये जो एक मेथड इसको मुझे कॉल करना पड़ेगा, यू आर एल एनकोडेड, आप देख सकते हो। इसके अंदर गाइस पता मुझे क्या करना पड़ेगा, आप देख सकते हो बॉडी पार्सर जो है वहाँ पे मुझे curly braces and then extended करके जो एक प्रॉपर्टी है इसको फॉल्स वैल्यू देना है, दिस इज इट, बिकॉज मुझे उस डेटा को गेट करना है, उस डेटा को मुझे चाहिए, राइट। तो अब मैं इतना करता हूँ, अब अगर मैं वापस डेटा फिल कर लेता हूँ, देखिए। सो गाइस मैं again test at the rate Gmail dot com and I think पता नहीं वहाँ मैंने क्या लिख दिया, लेकिन फिर भी uh, कुछ भी लिख देता हूँ मैं। अब अगर सबमिट पे क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, ये देखिए कैसा लगा आपको। मैंने जो भी डेटा फिल किया था वो डेटा मुझे मिल रहा है, इससे पहले भी मुझे मिल रहा था, लेकिन वो हमें दिख इसलिए नहीं रहा था क्योंकि गाइस हमने ये जो लाइन है ना ये नहीं लिखा था। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है, और वो इसलिए है क्योंकि हमें अपने एक्सप्रेस एप्लीकेशन को बताना है कि भाई मैं यू आर एल एनकोडेड के अंदर जो एक्सटेंडेड प्रॉपर्टी है उसको फॉल्स रख रहा हूँ, ताकि जो भी डेटा हम वहाँ पे लिख रहे हैं वो हम उसको गेट कर सके, सिंपल, ठीक है। तो गाइस बेसिकली देखो क्या है ये, ये बहुत ज़्यादा सिंपल है। ये भी एक बिल्ट इन मिडलवेयर एक्सप्रेस के अंदर ये क्या करता है, जेसन फॉर्मेट को पार्स करता है and it's based on your body parser only. And guys ये क्या देखता है कि हम जो भी रिक्वेस्ट करें अगर उसका जो कंटेंट टाइप हेडर है अगर वो हमारे टाइप ऑप्शन से मैच कर जाता है तो ये जेसन को पार्स करके हमें वो डेटा दिखा रहा होता है, सिंपल। एंड आप बहुत ध्यान से देख सकते हो गाइस, पहले वो डेटा नहीं दिख रहा था बट अब हमें वो डेटा दिखाई दे रहा है, यूज़र क्या फिल कर रहा है यहाँ पे सिंपली। एंड ये जो डेटा है ना ये जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नहीं है, ये आपका एक जेसन है। बिकॉज ऑब्जेक्ट में आप जब भी आप ऐसे की वैल्यू पेयर लिखते हो तो की को थोड़ी ना डबल कोट्स यूज़ करते हो, नहीं करते ना, बट यहाँ तो हो रहा है। So it means this is your JSON format and इस जेसन को हम गेट कर सके, उसका यूज़ कर सके अपने एक्सप्रेस एप्लीकेशन के अंदर। सो ये पीस ऑफ कोड को हमें लिखना पड़ता है, सिंपल, ठीक है। अभी इतना मेरा काम हो गया। अभी गाइस मुझे पता है क्या करना है, इसको मुझे गेट करना है सिंपली, ठीक है। Name, email, phone, message, already मैंने यूजर स्कीमा में बता रखा है मुझे name, email, phone and message मिलने वाला है। अब बस खाली मुझे इस डेटा को सेव करना है। कैसे, देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ ऐप डॉट जे एस के अंदर, कनेक्शन से अभी मुझे कुछ लेना देना नहीं है। सिंपली एक काम करता हूँ, ये जो मेरा पार्ट है इसको भी मैं हटा देता हूँ, इसकी मुझे कोई नीड नहीं। देखो मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। It's super duper easy believe me guys. Const user का जो भी डेटा होगा will be equal to ये जो मेरा न्यू, अगर हमें कुछ भी डेटा न्यू क्रिएट करना हो, डेटाबेस पे क्रिएट करना हो, ऐड करना हो यूजिंग अ पोस्ट मेथड, तो न्यू कीवर्ड आपको यूज़ करना है। आप जब भी इस तरीके से मॉडल आपने जब क्रिएट किया तो here we have our collection का नाम। सो ये आपका कलेक्शन का नाम है, इसको मैंने एक्सपोर्ट करवाया, यहाँ पे मैंने उसको रिक्वायर की, you know आप देख सकते हो यहाँ पे ये देखिए यूज़र। सो अगर मैं सिंपली इस तरीके से न्यू यूज़र एंड ये जो पार्ट है यहाँ पे चल के इसको मैं कॉपी करके ऐसे मैं लिख सकता था, जो मैं बता रहा हूँ ना आपको इस तरीके से मैं लिख सकता था, लेकिन वो मुझे नहीं करना क्योंकि वो जो डेटा वो तो मुझे बैक I mean user जब भी डेटा फिल करेगा वहाँ से मिलने वाला है। सो मैं क्या करूँगा, सिंपली कर्ली ब्रेसेस एंड वो डेटा मुझे ऑटोमेटिक मिलता है अगर मैं रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यूज़ करता हूँ तो इस तरीके से। कंट्रोल एस सेव एंड अब मुझे क्या करना है, सिंपली जो भी डेटा मुझे मिला उसको अपने डेटाबेस पे स्टोर करना है। So user dot save method को मैं कॉल करूंगा, this is it. Again guys आपका ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है एंड प्रॉमिस को हम और बेटर तरीके से हैंडल कर सकते हैं simply using async await. That's why मैंने इसको एसिंक अवेट यूज़ की बनाया, I mean async await जो फंक्शन है वो क्रिएट की। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, अवेट it means कि मुझे फ्यूचर में डेटा मिलने वाला है, इधर it will be fulfil नहीं तो रिजेक्ट, एंड अगर कुछ एरर होता तो वो ये कैच करके थ्रो कर देगा। अब मुझे सिंपली क्या करना है, यहाँ पे एक और चीज़ करना पड़ेगा, response डॉट स्टेटस, because जब भी कुछ न्यू क्रिएट होता है we need to type दो सौ एक, you know उसके लिए ही है सिंपली 200 आपका ओके, 201 मीन्स कुछ क्रिएट हुआ है। एंड रेंडर करना चाहूँगा गाइस मैं मेरा home page, simple control S save, this is it. सिर्फ इतना दो लाइन लिखने से यूजर ने जो भी वहाँ पे लिखा है वो मेरे डेटाबेस पे स्टोर हो जाएगा। सिंपल। अब मैं बैक चलता हूँ एंड मैं एक बार मेक श्योर कर लेता हूँ कि गाइस मेरा ये जो पार्ट है बेसिकली मेरा डेटाबेस को एक बार मैं रिफ्रेश करके देखना चाहूँगा क्या थापा डायनेमिक, देखो गाइस अभी तक थापा डायनेमिक कुछ बना भी नहीं है, लेकिन मैं वापस डेटा फिल करता हूँ। देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ test at the rate Thapa dot com, ठीक है। मैसेज पे मैं लिख देता हूँ हेलो एंड द मोमेंट मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ एंड देखते let's see guys क्या होता है। सो गाइस आप भी मेरे साथ बोलिए three two one and boom guys, ये देखिए। सो गाइस डेटा हमें नहीं मिल रहा है, ठीक है। एंड अगर इंस्पेक्ट पे अगर हम चलते हैं एंड वैसे एक एरर दिखा रहा है, कंसोल पे क्या दिखा रहा है वही है, और fail to load resource the server responded with status of 500। क्यों 500? तो ये है गाइस यहाँ पे हमने कुछ गड़बड़ किया है। एंड कॉन्स्ट यूजर डेटा, क्योंकि अब यूजर का जो भी डेटा हमें मिल रहा है उसको मैं यूजर डेटा पे कर रहा हूँ। And user data, all right guys, actual में यूजर नहीं भाई, यहाँ पे यूजर डेटा के अंदर वो सारे डेटा आ चुके हैं। नाउ मुझे खाली सेव मेथड को कॉल करना था, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। वहाँ पे एरर था बेसिकली क्योंकि ये जो भी डेटा है मैंने you know ये जो पार्ट है ना, हम जब इस तरीके से न्यू कीवर्ड यूज़ करके कलेक्शन के अंदर वो डेटा अगर हम पास करते हैं तो एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाता है। तो मैंने बोला इस डॉक्यूमेंट को अब आप सेव कर दो उस कलेक्शन के अंदर, सिंपल मैं इतना बोल रहा हूँ यहाँ पे। अब मैं क्या करता हूँ, बैक चलता हूँ, ऑलरेडी ये जो डेटा मैं गाइस वापस डेटा फुल करता हूँ, I mean fill करता हूँ। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, एंटर योर ईमेल ना, so test at the rate Thapa dot com. तब से जीमेल लिख रहा था, नहीं माना, लेकिन अब थापा लिखता हूँ, हेलो ऑलरेडी है। So three two one and boom guys, all right guys, एक प्रॉब्लम है एंड that is कि fail to look up view ये इन व्यूज डायरेक्टरी। लेकिन I think guys हमारे डेटाबेस पे ना अभी आप देख सकते हो थापा डायनेमिक करके कोई डेटाबेस क्रिएट नहीं हुआ है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, so this is it guys, अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो we have our database, हमारा डेटाबेस क्रिएट हो गया है। उसके अंदर मैंने आपको कहा था अगर आप सिंपली इस तरीके से लिखते हो यूजर, मैंने क्या लिखा खाली यूजर, यहाँ पे क्या हो गया देखो ऑटोमेटिक यूजर्स प्लूरल फॉर्म में आ गया। क्लिक करता हूँ एंड जस्ट now मैंने जो लिखा था test at the rate Thapa dot com and this is it guys, कितना सिंपल था ये। आप देख सकते हो गाइस हमारा ये काम कंप्लीट हो चुका है। अब वापस मैं चलता हूँ, एक और चीज़ है एंड that is कि उनको नहीं पता ये क्या चीज़ है, ठीक है। जब भी आप रेंडर लिखते हो ना, आपको अब इस तरीके से नहीं करना, आपको उस फाइल का नाम देना है। मैं चाहूँगा इंडेक्स पेज पे वो चला जाए, सिंपल। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, अब गाइस मैं जानबूझ के कुछ भी रॉन्ग लिखने वाला हूँ एंड एंटर हिट करता हूँ। सो गाइस अब आप बहुत ईजिली देख सकते हो जो मैंने पैकेज इंस्टॉल किया था उसने मुझे एक वैलिडेशन एरर दे दिया, that is email validator email message path email is required, path email is required. And यहाँ पे बता रहे user validation failed, email path email is required. Simple, मतलब इतना औसम है ये, क्योंकि मैंने ये जो फील्ड था उसको एम्प्टी छोड़ा था, तो इस तरीके से हम वो एरर देने वाले हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, अब एकदम परफेक्टली वापस one more time data fill कर लेता हूँ। सो गाइस अब this time Thapa at the rate test dot com, यहाँ पे हेलो ही रखता हूँ, सबमिट क्लिक करता हूँ, बूम गाइस देखो कुछ प्रॉब्लम नहीं, सब एकदम बैक टू नॉर्मल। अब डेटाबेस पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, वापस मेरा ये डेटा आ गया। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। I know video थोड़ा लंबा चला गया because इसमें मुझे इस वेबसाइट को भी एक्सप्लेन करना था एंड इसमें मेरा बहुत टाइम गया, लेकिन मेरा जो मेन मोटिव था आप लोगों को ये बताना कि कैसे अब आप डायनेमिक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं using H T M L, C S S, Bootstrap, Node J S, Express J S, MongoDB, Mongoose, N P M packages, validator, I mean क्या कुछ नहीं देखा यार आज हमने इस वीडियो में। So guys this is it, एक कंप्लीट एक प्रोफेशनल वेबसाइट था जो मैंने आपको बताया, आपको समझाया प्योर हिंदी लैंग्वेज में, you know. And I hope guys अब आप अपना खुद के कंपनी के लिए, अपने बिजनेस के लिए या अपने क्लाइंट के लिए बहुत ईजिली इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। ये तो मैंने आपको बताया कि name, email, phone and message, आप इसमें और एक्स्ट्रा फील्ड्स ऐड कर सकते हो, जितना ऐड करोगे यहाँ पे ऐड। और हाँ एक और चीज़, एक और चीज़ मैं जल्दी से ऐड कर देता हूँ, that is यहाँ पे मुझे चलना है सिंपली गाइस, मैं यहाँ पे पता क्या कर सकता हूँ, एक और फील्ड ऐड कर सकता हूँ, that is date का। एंड the best part ये है इसका जो टाइप होगा, ठीक है, वो होगा गाइस आपका सिंपली डेट। एंड हम यहाँ पे डिफॉल्ट वैल्यू भी पास कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत जगह यूज़ होता है, believe me, you know user ने कब, अ, मतलब कब मैसेज भेजा या क्या किया, तो उसको मैं इस तरीके से यहाँ पे लिख सकता हूँ डेट डॉट now method को मैं कॉल करूँगा सिंपली इस तरीके से। एंड आपको यहाँ पे वो गाइस ये करने की जरूरत नहीं है, सिंपली एज it is रख दो, कंट्रोल एस सेव। मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट दिखाई दे रहा है होम पे।
मेरा कॉन्टैक्ट पे मैं वापस क्लिक करता हूँ तो कॉन्टैक्ट पे आ गया, मैं वापस डेटा फिल कर लेता हूँ। एंड गाइस यहाँ पे सेम नाम हम बार बार लिख रहे हैं, इससे कोई मैटर नहीं करता है, क्योंकि सेम क्लाइंट आपको बार बार अपने website पे मैसेज कर सकता है अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो यहाँ पे गाइस एकदम यूनिक प्रॉपर्टी मत लिख देना, समझे ना। एंड ईमेल आईडी पे भी यूनिक मत रखना, क्योंकि सेम क्लाइंट आपको मल्टीपल रिक्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। So Binod at the rate Thapa dot com and यहाँ पे ऑसम लिख देता हूँ मैं, ऑसम थ्री हंड्रेड के। गाइस आपको याद है ना, मैंने आपको बताया था थ्री हंड्रेड के सब्सक्राइबर हमें करना है, है कि नहीं। ऑलराइट, मैं चलता हूँ, इसको सबमिट क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सब एकदम परफेक्ट है। डेटाबेस पे मैं चलता हूँ, इसको मैं करता हूँ रिफ्रेश एंड बूम गाइस, ये देखिए ना उस क्लाइंट ने आपको कब रिक्वेस्ट भेजा था, आपके सारे डेटा यहाँ पे आ चुका है। एंड वीडियो को एंड करने से पहले गाइस बताना चाहूँगा, हमने ऑलरेडी मीडिया क्वेरी इसमें यूज़ की, तो ये ऑलरेडी एकदम परफेक्टली रेस्पॉन्सिव है, तो उसका आपको तो बिल्कुल भी कोई टेंशन नहीं लेना है, समझे मैं क्या बोल रहा हूँ। वीडियो एकदम परफेक्टली रेस्पॉन्सिव है, क्योंकि अगर मैं आपको लेके चलता हूँ सी एस एस के अंदर एंड देन ये जो स्टाइल डॉट सी एस एस है, आप देख सकते हो गाइस मैंने यहाँ पे मीडिया क्वेरी का ये जो कोड है वो यूज़ कर रखा है simply at the rate media max width seven sixty eight. And इस तरीके से गाइस हमारा ये जो website है एकदम परफेक्ट रेस्पॉन्सिव भी है। सो गाइस ये जो वीडियो था it's a fully responsive dynamic website, जो कि एक इंस्टीट्यूट में गाइस आपको एकदम you know final में जाके प्रोजेक्ट करवाते हैं, लेकिन आई थिंक गाइस मैंने उनसे ज़्यादा बेटर आपको समझाया। सो ये है ना ऑसम। एंड बताना चाहूँगा मैंने ऑलरेडी रिस्पॉन्सिव website के ऊपर कैसे आप वर्क कर सकते हो उसके ऊपर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया, तो गाइस उसका भी लिंक आपको नीचे एंड बेसिकली जितने भी वीडियोस इंपॉर्टेंट थे ना उन सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल ही जाएगा, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। सो गाइस इसका जो सी एस एस वाला जो कोड था उसको मैं फ्री में प्रोवाइड करने वाला हूँ, साथ ही साथ ही इमेजेस मैंने कहाँ से गेट किया उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। सो गाइस अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो आपको मजा आया होगा ना, सो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स, आपके व्हाट्सएप, आपके फेसबुक, आपके ट्विटर एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस जनवरी फाइव से पहले पहले guys we need to complete three hundred K subscriber in our channels. And आप देख सकते हो गाइस कितना परफेक्ट टाइमिंग पे पॉज हुआ जहाँ पे बूम वाला <laughs> यू नो जो इफेक्ट दिखाई दे रहा है। सो गाइस बस मेरी इतनी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। And once again guys please three hundred K subscriber हमें जल्द से जल्द कंप्लीट करना है। सो इस वीडियो को गाइस अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड अगर कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys thank you so much, take care.
一江水弯弯。